नमस्ते जी, नमस्ते। क्या हाल चाल है आपके? सर हम बहुत अच्छे हैं, आप बताइएगा। हम भी बहुत बहुत अच्छे हैं, प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। चले, यस सर। जीवन में फोकस बनाना सीखो, जो चाहते हो सब आपको मिल जाएगा। चले आगे। सर कैसे बनाएं, बताऊंगा कभी अलग से फोकस कैसे बनाया जाता है। फोकस एक तलवार की धार की तरह होता है जो किसी भी चीज को दो हिस्सों में यूं बांट देती चुटकी बजाते हुए। मैनर ऑफ पेमेंट का चैप्टर है आपका। <clears throat> ज्ञान की बातें हो गई, हम किताबी बातें कर लेते हैं। पति पत्नी का रिश्ता है डिपार्टमेंट और टैक्स पेयर का। तो पत्नी पति से दो चीजों की डिमांड करती है, एक हिसाब और एक हिस्सा। हिस्सा मतलब मैनर ऑफ पेमेंट यानी कि जीएसटी का पेमेंट, और हिसाब मतलब फाइलिंग ऑफ रिटर्न। तो पहले ये हिस्सा तय करते हैं और हिस्से का पेमेंट करते हुए हिसाब भी बनाकर दे देंगे। खाली खाली हिसाब दिया, हिस्सा नहीं दिया तो उसे वैलिड हिसाब, वैलिड रिटर्न नहीं माना जाता है। नॉर्मली यही होता है कि एक सप्लायर होता है। ये सारी चीजें ना नई मैंने इस बार डाली है अपनी कॉम्पैक्ट बुक के अंदर, बेहद खूबसूरत बनाया मैंने इसको। सप्लायर है और ये इनवर्ड सप्लाई <clears throat> यहां से लेकर आया, अट्ठारह हजार रुपए का जीएसटी बनता था। आईटीसी किताबों में बुक कर लेगा यहां पर ये अठारह हजार रुपए का। ठीक सर, कोई दिक्कत नहीं है, ये बुक कर लिया मालिक। और फिर इसको ये अपनी आउटपुट लायबिलिटी बनती थी सत्ताईस हजार रुपए की, और ट्वेंटी सेवन थाउजेंड का पेमेंट करने के लिए ये व्यक्ति अठारह हजार रुपए का आईटीसी भी इस्तेमाल कर पाएगा और बैलेंस नाइन थाउजेंड इसे कैश में जमा करना पड़ जाएगा। अब हिस्सा कैसे दिया जाता है, कैलकुलेशन तो कर ली, बट पत्नी तक ये हिस्सा कैसे कैसे पहुंचाया जाएगा वो बात हम करने के लिए जा रहे हैं। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये जो आईटीसी बुक करने की हम यहां पर बात करते हैं, ये सारी बातें सिखाई जाती हैं आईटीसी चैप्टर के अंदर। कौन-कौन सी कंडीशंस हैं आईटीसी बुक करने के लिए, सेक्शन 16, 17, 18 एंड सो ऑन। और उसको यहां पर पे ऑफ कैसे करते हैं, यूटिलाइज कैसे करते हैं, इसके लिए आता है आपका चैप्टर मैनर ऑफ पेमेंट का। ठीक साहब? हाँ साहब। तो पेमेंट करने के लिए जाना है तो आपको जो तीन महान लेजर हैं उनमें कैसे रिएक्शंस आएंगे उसकी बात करते हैं। हमारे पास दो एसेट लेजर होते हैं और एक हमारा लायबिलिटी का लेजर होता है।
दो एसेट लेजर में कैश लेजर हो गया और एक क्रेडिट लेजर हो गया, और लायबिलिटी में सिर्फ एक ही आता है, ई लायबिलिटी रजिस्टर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जब पेमेंट करने के लिए कंप्यूटर सिस्टम पे आप बैठ जाते हैं तो ये चेक कीजिएगा कि क्या आपके पास कैश लेजर में सफिशिएंट बैलेंस है या नहीं है। ये जो ई कैश लेजर होता है, it just like Paytm wallet. मेरे मोबाइल में भी मैंने आपको डाउनलोड कर रखा है उसे, और मुझे अगर कहीं पर नौ हज़ार रुपये की पेमेंट अगर करनी है तो मुझे चेक करना पड़ेगा मेरे पास इतना बैलेंस है या नहीं। अगर है तो कोई बात नहीं, फिर तो ठीक है, अच्छा है, और अगर नहीं है तो मुझे सफिशिएंट अमाउंट ऐड करना पड़ेगा सो दैट मेरा टोटल बैलेंस नौ हज़ार हो जाए। अगर मेरा बैलेंस जीरो है तो पूरा का पूरा नौ हज़ार मुझे पहले ऐड करना पड़ता है, चाहे वो <clears throat> अपने बैंक अकाउंट के थ्रू ऐड करूं या किसी से उधार लूं पेटीएम के अंदर या जैसे मर्जी करके। तो एक वॉलेट होता है, और आजकल तो देखिए हर जगह वॉलेट का चक्कर चल जाता है। अमेजन वगैरह पे जाइए तो इनके भी अपने वॉलेट बने हुए हैं, वहां पर आप पैसा रख सकते हैं अपना। किसी अच्छे फूड कोर्ट में जाइए या किसी गेम जोन में जाइए, वहां भी वॉलेट चलते हैं जहां पर मल्टीपल वैरायटी ऑफ गेम्स हैं। पहले आप इकट्ठा पाँच हज़ार रुपये जमा कर दीजिए, वॉलेट आपका बन जाएगा, कार्ड मिलेगा, आप वहां से उसको पेमेंट करते रहिएगा, कुछ बचता है तो वापस लेना, कन्वीनियंट वे हो जाता है। ऐसे ही आपका यहां पर ये वॉलेट होता है। तो मान के चलते कि मेरे वॉलेट के अंदर पहले से कोई बैलेंस नहीं है, वो जीरो पड़ा हुआ है, तो मुझे पहले उसमें नौ हजार रुपये ऐड करने हैं। जीएसटी पोर्टल पर जाऊंगा, पेमेंट पर क्लिक करूंगा और उसके अंदर जाकर क्रिएट चालान पर क्लिक करूंगा। क्रिएट चालान करते ही मेरे सामने ब्लैंक चालान खुल के आ जाएगा। उस <clears throat> के अंदर कई सारी पॉकेट बनी हुई होती हैं। सीजीएसटी के टैक्स के अंदर सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी, इंटरेस्ट के अंदर किसका, सीजीएसटी का, आईजीएसटी का या यूटीजीएसटी किसका, ऐसी पेनल्टी, फीस एटसेट्रा। तो आपको क्या पे करना है, सीजीएसटी का टैक्स भरना है, सीजीएसटी का इंटरेस्ट भरना है, सीजीएसटी की फीस भरनी है, सीजीएसटी की पेनल्टी भरनी है, जो भी आपको अमाउंट भरना हो, and so on, IGST and UTGST, आपको जो भी भरना है उतना अमाउंट उसमें डालिए। और डालने के बाद आपके पास ऑप्शन आएगा कि आप नेट बैंकिंग के थ्रू या फिर मैनुअल पेमेंट, ऑफलाइन, ऑनलाइन कैसे करना चाहते हैं आप, जैसे आपकी मर्जी कीजिएगा। मैंने कहा ठीक है, मैं नेट बैंकिंग से पेमेंट कर देता हूँ। सिलेक्शन करूंगा, चेकआउट वहां पर ऑटोमेटिकली हो जाता है, मुझे बैंक की वेबसाइट पर ले जाएगा मेरे के पर, आईडी पासवर्ड डालूंगा और मेरा पैसा वहां पर ऐड हो जाता है। ध्यान दीजिए, ई कैश लेजर यानी वॉलेट के अंदर रखा हुआ पैसा मेरा है, उसका नहीं। किसी मॉल वगैरह में जाते हैं, गेम जोन में जाते हैं, तो वॉलेट में पड़ा हुआ पैसा मेरा है जब तक कि वो खर्च ना हो जाए। ऐसे ही ई कैश लेजर के अंदर पड़ा हुआ पैसा मेरा है जब तक कि मैं उसे फाइनली पे ऑफ गवर्नमेंट को ना कर दूं at the time of filing my GSTR three B. ठीक, यस सर।
तो यहां पर आकर हम चालान अपना <clears throat> ऑनलाइन ऑफलाइन अपना पे ऑफ कर देते हैं और पे ऑफ करने के बाद जैसे ही पैसा बैंक में आकर क्रेडिट होता है तो बैंक जीएसटी पोर्टल को एक सूचना भेजेगा कि भाई साहब आ गया, भैया आ गया जी। तो जैसे ही पोर्टल को, जीएसटी पोर्टल को सूचना जाएगी तो वो हमारे ई कैश लेजर के अंदर उतना पैसा रिफ्लेक्ट होना शुरू हो जाएगा। मतलब हमें तसल्ली है कि हमारे ई कैश लेजर नाम के वॉलेट में उतना पैसा आ चुका है। ठीक है, ऑफलाइन पेमेंट की जब हम बात कर रहे हैं तो ऐसा नहीं कि आपकी मर्जी है, नहीं, दस हजार तक की जीएसटी की पेमेंट है। ऑफलाइन मोड में आप चालान की कॉपी लेकर जाइए बैंक में, चेक वेक लगा दीजिए और उसका पेमेंट वहां पर आप कर सकते हैं। या फिर जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट हैं जिन पे सरकार ट्रस्ट करती है तो वो भी ऑफलाइन पेमेंट कर सकते हैं, चेक वेक से जैसे मर्जी करके, ये भी ऐसे कर सकते हैं। ओके, या फिर कभी कोई रेड पड़ती है, सर्च एंड सीजर वगैरह होता है, तो ऐसे हालातों के अंदर भी किया जा सकता है offline payment, otherwise online payment mandatory है। ठीक, ये तो रही हमारे ई कैश लेजर की बात। एक छोटी सी बात और ऐड करूं इसके अंदर आकर मैं, जब हम पोर्टल पे जाके चालान क्रिएट करते हैं तो वहां पर एक सी पिन जनरेट होता है, वो सी पिन लिखा होता है चालान के ऊपर ही। कॉमन पोर्टल आइडेंटिफिकेशन नंबर चौदह डिजिट का एक कोड होता है। और जब हमारा पैसा बैंक में क्रेडिट हो जाता है तो बैंक का भी अपना तीन चार डिजिट का कोड होता है जो सी पिन के पीछे ऐड हो जाता है। And the whole digits are called as SIN, challan identification number. तो ये सिन कम्युनिकेट किया जाता है बैंक की ब्रांच से जीएसटी पोर्टल को, जिससे वो रिकॉग्नाइज करता है और accordingly relevant e cash ledger के अंदर वो पैसा रिफ्लेक्ट होना शुरू हो जाता है। बात करते हैं ई लायबिलिटी रजिस्टर की। <clears throat> जो आपका थ्री बी है, थ्री बी फाइल करते समय आप अपनी लायबिलिटी को डिस्चार्ज करते हैं। जो टू ए या टू बी कह सकते हो वो आपका लिंक किया हुआ है थ्री बी से, जिसमें कि आपका जो क्रेडिट होता है वो रिफ्लेक्ट, मैं ई क्रेडिट लेजर की बात कर रहा हूं, तो <coughs> वो यहां पर रिफ्लेक्ट होना शुरू हो जाता है वैसे करके। ठीक है साहब, तो लेजर क्रेडिट मेरे पास में अवेलेबल है। उसके बाद में फिर यहां पर आते हैं अपने ई लायबिलिटी रजिस्टर के ऊपर। जब पोर्टल पर जाते हैं, या थ्योरेटिकली मैं जो भी बोल रहा हूं दोनों चीजों को मिक्स करके बोल रहा हूं, पोर्टल पर जब जाते हैं आप चेक करना, ई लायबिलिटी रजिस्टर चेक करोगे तो आपको दो पार्ट मिलेंगे वहां पर, पार्ट वन और पार्ट टू करके। पार्ट वन में आपकी रिटर्न बेस्ड लायबिलिटीज हैं या सेल्फ असेस्ड लायबिलिटीज हैं, जो जो हस्बैंड ने खुद बताई हैं कि ये ये मेरी लायबिलिटीज बनती हैं, वो वहां पर रिफ्लेक्ट होती हैं। जो पार्ट टू है उसमें डिपार्टमेंट की तरफ से जो डिमांड्स निकाली जाती हैं वो वहां पर होती हैं। वो अगर आपको देखनी है तो आपको डिमांड आईडी आपके हाथ में होनी चाहिए। डिमांड आईडी वहां पर ऑप्शन आएगा पूछ डालने के लिए, वो डालिए, आपकी डिमांड्स वहां पर आकर दिख जाती हैं। ठीक है, तो अब इसका पेमेंट एक क्रम में किया जाता है। पहले फर्स्ट पार्ट की जो हमारी लायबिलिटीज हैं उनको पे ऑफ करेंगे, फिर सेकंड पर सेकंड पार्ट वाली को। मोर ओवर जो फर्स्ट पार्ट के अंदर लायबिलिटीज आ रही हैं उसमें पहले पुराने पापों को धोएँगे, अगर कुछ पुरानी लायबिलिटीज हैं तो उनको पे ऑफ करेंगे, उसके बाद जो हमारी करंट लायबिलिटीज हैं उनको यहां पर पे ऑफ करवा दिया जाता है। उसके बाद सारे हमारे तीनों लेजर हमारे तैयार हैं। अब हम फाइनली थ्री बी अपना फाइल कर रहे हैं। तो पहले मैं अपना क्रेडिट को इस्तेमाल करूंगा और जो भी मेरा 9000 मुझे कैश लेजर से देना था वहां पर क्लिक करूंगा कि इतना मुझे कैश लेजर से एडजस्ट हो जाए, तो वो खुल जाए, सिम सिम होते ही एडजस्ट हो जाएगा और फिर फाइनली पैसा सरकार के खाते में पहुंच जाएगा। कैसे करते हैं इसको हम यूटिलाइज, ये मैंने आपको पहली क्लास में बता रखा है। इसका सीक्वेंस होता है, एक एक्सटर्नल है एक दो तीन और इंटरनल सीक्वेंस होते हैं इसके। पहले यहां पे बात करेंगे आईजीएसटी, आईजीएसटी के लिए, फिर सीजीएसटी या एसजीएसटी के लिए, किसी भी रेशियो में किसी भी तरीके से। तो ये ए ये है और बी ये दोनों हैं, इक्वल हैं, ठीक है जी। उसके बाद में फिर नंबर आएगा अपना साहब यहां पर आकर सीजीएसटी का, तो पहले अपने के लिए फिर पराई के लिए इस्तेमाल हो सकता है। ए ये रहा और बी ये रहा। ऐसी एसजीएसटी <coughs> पहले अपने के लिए इस्तेमाल होगा, बचेगा तो आईजीएसटी के लिए इस्तेमाल करवा दिया जाएगा। और जिस पैटर्न पर एसजीएसटी काम करता है उसी पैटर्न पर आपका यूटीजीएसटी भी काम करके चलता है। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। मालिक ये तो रही लेजर्स की बात, और मैंने आपको इसी आड़ में सारी बातें सिखा दी। ये तीनों सेक्शंस और साथ में रूल 88 ए जो आपका आता है वो तमाम बातें यहां हो चुकी हैं। भरोसा नहीं तो पढ़ के देख लीजिएगा। यहां बता रहा है ई कैश लेजर के अंदर आप डिपॉजिट करते हैं, सीपिन आपका तैयार हो जाता है, पूरी प्रोसेस बता रखी है चालान को आगे पे ऑफ करने के लिए। ई लायबिलिटी रजिस्टर की सारी बातें ये आ गई, ई क्रेडिट लेजर की सारी बातें आपकी यहाँ पर ये आ गई, और मैनर ऑफ यूटिलाइजेशन ये आ गया। रिफंड ऑफ बैलेंस, मेरे पेटीएम वॉलेट में आज कुछ पैसे पड़े हुए हैं, क्या मैं वापस अपने बैंक अकाउंट में ले सकता हूं? ओ या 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 ले सकता हूं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। प्रिजम्पशन ऑफ पासिंग ऑन, वो ये मान के चलते हैं कि देखिए यहां से यहां एक पूरी चेन होती है साहब, इस चेन में सरकार को या तो टैक्स चाहिए या कंट्रोल चाहिए। तो इसमें कहते हैं कि भाई अगर मान लो कुछ गलती से इस, हालांकि इस पॉइंट की जरूरत हमें पड़ती है रिफंड चैप्टर में जाके, कि अगर मान लीजिए पांच परसेंट की बजाय बारह परसेंट का टैक्स चार्ज हो जाता है, तो ये माना जाता है कि एक्सेस सेवन परसेंट इसने इसको पास ऑन कर दिया, इसने इसको पास ऑन कर दिया, इसने इसको पास ऑन कर दिया, ऐसे करके पास ऑन कर देते हैं और अल्टीमेटली लोड एंड यूजर के पास चला जाता है। तभी तो ये कहा जाता है कि जब सरकार रिफंड देती है तो इस प्रिजम्पशन को धारण कर लेती है और पैसा ऑलवेज कंज्यूमर वेलफेयर फंड के अंदर ही ट्रांसफर किया जाता है। <clears throat> तो डेट ऑफ क्रेडिट का मतलब हो गया कि जब वो ई कैश लेजर के अंदर दिखना शुरू हो जाए, वहां पर माना जाता है। टैक्स ड्यूज मतलब अपने टैक्स वाले ड्यूज हो गए, अदर ड्यूज का मतलब इंटरेस्ट पेनल्टी वगैरह यहां पर आ जाते हैं। सेक्शन नंबर 50 है इंटरेस्ट का। <clears throat> इंटरेस्ट को निकालते समय तीन बातों का ध्यान रखना होता है। क्या कि अमाउंट कौन सा है, नंबर दो रेट क्या है, और नंबर तीन <clears throat> period क्या है। जहां तक सवाल है पीरियड का, तो डेज बेसिस पर आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट किया जाता है। ड्यू डेट के बाद जितने भी दिनों का डिले है वो आपका आएगा। जैसे मान लीजिए 20 तारीख मेरी यहां पर ड्यू डेट है और हम 28 तारीख को पेमेंट कर रहे हैं। ज्यादा दिमाग मत लगाइए कि पहला दिन जुड़ेगा आखिरी दिन घटेगा, सिंपल 28 में से 20 माइनस कर दो, 8 दिन आ गए। 8 दिन का आपको यहां पर ब्याज भरना पड़ेगा। सर मान लीजिए 20 तारीख को था और 20 जनवरी हमारी ड्यू डेट थी सर, और हम इसे पे करते हैं 5 फरवरी को, तो ज्यादा दिमाग मत लगाओ, 31 का महीना होता है, 31 में से 20 गए तो 11 बचे, 5 दिन आगे चढ़ गए। जिस दिन हम पेमेंट कर रहे हैं उस दिन के दिन को भी शामिल किया जाता है। 5 दिन ये हो गए, 16 दिन का आपको यहां पर ब्याज देना पड़ जाएगा। डेज बेसिस पर कैलकुलेशन होगी। जहां तक सवाल है रेट का, तो रेट दो हैं, 18% और 24%। फ्रॉडुलेंट इंटेंट वाले अगर आप हैं, आगे से या पीछे से कोई गड़बड़ करते हैं, आईटीसी फ्रॉडुलेंटली अवेल कर रखा है या फिर आपने आउटपुट लायबिलिटी को यहां पर इवेड कर रखा है, ऐसे हालातों में 24% का रेट है, नहीं तो फिर आपका 18% का रेट रखवा दिया जाता है। ठीक साहब? साहब ठीक है? हाँ साहब। तो साहब आगे बात करते हैं। अब यहां पर आता है आपका ये अमाउंट, कौन से अमाउंट पे लगेगा, तो जो भी आपका आउटस्टैंडिंग अमाउंट है उस पे लगेगा। आउटस्टैंडिंग में क्या ग्रॉस पे लगेगा या नेट पे लगेगा, आईटीसी को एडजस्ट करने के बाद जो अमाउंट उस पे या ग्रॉस पे, काफी चर्चा का विषय रहा है। तो नॉर्मल प्रोविजन के मुताबिक ये ग्रॉस पर ही लगाया जाएगा, लेकिन एक स्पेसिफिक सर्कमस्टांस के अंदर ये आपका लगाया जाएगा नेट के ऊपर। वो सर्कमस्टांस क्या है? अगर एक पर्टिकुलर टैक्स पीरियड की सप्लाई है, सपोज करो जनवरी महीने की सप्लाई है, कोई ट्रांजैक्शन जनवरी में हुई थी और आप उसे जनवरी की रिटर्न के साथ ही शो कर रहे हैं, लेकिन वो वाली जो रिटर्न है वो आपकी लेट हो जाती है, उसे आप अप्रैल में फाइल कर रहे हैं। एक ट्रांजैक्शन जिस महीने की थी उसी महीने की रिटर्न में आप शो कर रहे हैं, लेकिन वो आप मतलब आप वैसे कोई दिमाग में कोई दोष नहीं है कि आप छुपा गए थे, ये हो गया था, वो हो गया था, कुछ भी नहीं। जिस महीने की रिटर्न है उसी महीने, जिस महीने की ट्रांजैक्शन है उसी महीने की रिटर्न में आप उसे दिखा रहे हैं। बस फर्क इतना है कि वो पर्टिकुलर रिटर्न आपकी लेट फाइल हो रही है। तो इस पर्टिकुलर सर्कमस्टांस के अंदर यहां पर <clears throat> आपका जो इंटरेस्ट है वो नेट पे लगाया जाएगा। लेकिन इसमें भी मैं आपको बताऊं, इसका भी एक एक्सेप्शन है, इसमें भी एक तोड़ है। क्या कि आपके ये अप्रैल से पहले अगर मान लीजिए इन बिटवीन कोई नोटिस आ जाता है और आप नोटिस की वजह से आपको रिटर्न भरनी पड़ रही है, मतलब एक होता है खुद पकड़ना, खुद पकड़वाना, और एक होता है उसने पकड़ लिया कि नोटिस के दबाव में आकर नोटिस आने के बाद रिटर्न फाइल कर रहे हो, ऐसी की तैसी कर रहे हो, तुम क्या कर रहे हो, तो वहां पर जो रेट आपका जो अमाउंट है वो ग्रॉस ही कंसिडर किया जाएगा। सरकार ने ये जो नेट वाला फॉर्मूला दिया है ये बड़े दबाव में आकर दिया है, वरना वो तो शुरू से अपना ये लेके चल रहे थे। फिर बाद में आके काफी झगड़ेबाजी हुई और ये नेट वाला जो प्रोविजन है ये रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से है, 1/7/2017 से लागू किया गया, but in a particular circumstance only. Number एक, जनवरी महीने की अगर ट्रांजैक्शन है, जनवरी की रिटर्न में ही शो हो रही हो और रिटर्न लेट फाइल हो, हो रही हो एंड रिटर्न फाइलिंग से पहले कोई नोटिस ना आया हो, अगर ये पूरा का पूरा कॉम्बिनेशन बुके बनता है तो तो नेट पर, अन्यथा ग्रॉस पर ही लगाया जाएगा। आगे आता है सेक्शन नंबर 53 करके कि अगर मैं सीजीएसटी फंड, सीजीएसटी का जो क्रेडिट है, अगर मैं सीजीएसटी का क्रेडिट यूज कर लेता हूं फॉर आईजीएसटी आउट, आईजीएसटी के लिए, तो फिर क्या करना होता है? ये तो टैक्स पेयर ने कर दिया, लेकिन इसकी एडजस्टमेंट पत्नी को इंटरनली करनी पड़ती है, सरकार को इंटरनली करनी पड़ती है। हजार रुपए का जो क्रेडिट था वो यहां पर यूज हो गया है, ठीक है। तो इसमें क्या करना होगा, अब हजार रुपए सीजीएसटी फंड से ट्रांसफर करने होंगे आईजीएसटी फंड को। कितने? एक हजार यहां से उठकर यहां पर आपको ट्रांसफर करने पड़ जाएंगे। सिमिलरली बाकी चीजों में लगा सकते हो कि अगर आईजीएसटी का क्रेडिट सीजीएसटी के लिए इस्तेमाल हुआ है पांच सौ रुपए का, तो सरकार उतना पैसा आईजीएसटी फंड से सीजीएसटी फंड के अंदर ट्रांसफर कर देगी। तो ये वाली बात सेक्शन 53 में लिखी हुई है। It is like section 17 of IGST act. 53 A की बात करते हैं, ट्रांसफर ऑफ सर्टेन अमाउंट। तो जो आपका ये ई कैश लेजर होता है, इसके अंदर जो इंटरनल बॉक्स बने होते हैं सीजीएसटी, एसजीएसटी, इंटरेस्ट का वगैरह का वगैरह का, तो इंटरनल फंड ट्रांसफर पॉसिबल है पीएमटी 09 फॉर्म के, जीएसटी पीएमटी 09 के तहत मैंने क्लास में करके भी आपको दिखा रखा है। तो अगर एक सेल से दूसरे सेल में अमाउंट जाएगा तो इसके लिए एक प्रकार से रिफंड बन जाएगा और इसके लिए डिपॉजिट यहां पर आकर बन जाता है। उस बात की अथॉरिटी यहां 53 ए के अंदर दी जा रही है। 86 बी ये रेलिवेंट है और इसकी समरी मैंने आपको यहां पर रूल से पहले ही बनाकर दे रखी है। ध्यान से सुनिएगा, अगर आपका टैक्सेबल टर्नओवर, ओ भाई साहब इधर हमारी तरफ, अगर आपका जो टैक्सेबल टर्नओवर है, मैं टैक्सेबल की बात कर रहा हूं, टर्नओवर तीन प्रकार का होता है, एक आपका जीरो रेट होता है, एक टैक्सेबल होता है और एक आपका एग्जेम्प्टेड होता है। एग्जेम्प्टेड के अलग अलग मायने, निल रेटेड, 100% एग्जेम्प्टेड। मैं टैक्सेबल की बात कर रहा हूं कि अगर आपका टैक्सेबल टर्नओवर 50 लाख के ऊपर है महीने का, किसी पर्टिकुलर मंथ का, तो आपको कम से कम 1%, देखो ज्यादा हो जाए तो प्रभु इच्छा, ज्यादा हो तो प्रभु इच्छा, लेकिन आपको कम से कम एक परसेंट तो अपने ई क्रेडिट लेजर से देना ही है। जैसे मान के चलिएगा कि एक व्यक्ति है जिसकी ग्रॉस लायबिलिटी बनती है यहां पर सौ रुपए की, ठीक है, इसके पास यहां पर क्रेडिट अवेलेबल कितना था सर जी? क्रेडिट अवेलेबल था साठ रुपए का, या, या मान के चलिए क्रेडिट अवेलेबल था इसके पास में सपोज कीजिए डेढ़ सौ रुपए का। तो वैसे अदरवाइज तो ये पूरा का पूरा अपना यहां पर क्रेडिट ही इस्तेमाल कर लेगा, लेकिन इस, इस कंडीशन के मुताबिक कम से कम एक परसेंट आपको कैश में देना ही पड़ेगा। आप इसे 99 पर का ही यहां पर इस्तेमाल कर सकते हैं। सर अगर मान लीजिए एक व्यक्ति की सौ रुपए की बनती है, आईटीसी उसके पास में चालीस रुपए का था, साठ कैश में दे दिए। मैं तो भैया कम से कम इतनी कह रहा हूं, आप साठ दे रहे हो, आप तो जीनियस हो, आप तो महान हो, बहुत अच्छी बात है, लेकिन मेरा कम से कम एक परसेंट जाना जरूरी होता है। ये क्या है? <clears throat> ये एक ट्रैकिंग डिवाइस है। जनरली जो लोग फेक इनवॉइसिंग में डील करते हैं तो पीछे से फेक लेते हैं, फेक देते हैं, फेंक के फेंक देते हैं, तो ऐसे व्यक्तियों के पास क्रेडिट का भंडार होता है। ये कैश में कभी पेमेंट करते नहीं है, फेक आईटीसी को यूटिलाइज करके दिखाते हैं against the fake output GST liability, ठीक। तो ऐसे व्यक्ति को ट्रैक करने के लिए कि भाई देखे तो सही किन किन के पास क्रेडिट का भंडार पड़ा हुआ है, तो जैसे ही डालेंगे एक परसेंट में तो सॉफ्टवेयर छटनी कर देगा कि हमें उन लोगों को दिखाइए कि जिनका एक एक परसेंट आया है। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये वो व्यक्ति हैं जिनके पास सफिशिएंट क्रेडिट बैलेंस ऑलरेडी है। अब सरकार वहां से उनको चेक करना शुरू करेगी। हम उनमें फिल्टर पहले लगा चुके हैं, भैया हमें वो दिखाना जिनका कारोबार पचास लाख से ऊपर वाला है, बड़े बड़े प्लेयर को दिखाना, ये छोटे मोटे की बात, छोटे खिलाड़ी की बात मत करके चलना। तो ये बेसिकली लोग करते क्या है, दूसरा इसका एंगल क्या होता है <clears throat> कि एक तो ये फेक इनवॉइसिंग करते हैं, दूसरा ये खुद को पर्दे के पीछे रखते हैं और जो अपनी फर्म्स होती है ना उसे ड्राइवर, नौकर, माली इनके नाम पर बनाते हैं। तो यहां से कुछ लोगों को जाती ना हो, दिक्कत ना हो जाए, तो कुछ को बाहर निकाल दिया गया कि उन पर यह वन परसेंट का प्रोविजन लागू नहीं होगा। किन के ऊपर? यदि ओनर, डायरेक्टर, कर्ता वगैरह जो हैं, अगर आपके पिछले दो सालों में एक लाख से ऊपर का इनकम टैक्स भर रहे हो तो इससे यह पता लगता है कि यह फर्म जेन्युइन है, अर्थात ये फर्म किसी नौकर या माली के नाम पर नहीं है जिसकी सैलरी सिर्फ बीस हजार या पंद्रह हजार रुपए है। Are you getting my point? जिसका टैक्स ही नहीं बनता। अगर आपका मालिक आदमी का एक लाख से ऊपर का पिछले दो सालों में टैक्स भरा है उसने एक लाख से ऊपर का, तो हम आपको इस रिक्वायरमेंट से बाहर निकाल देते हैं, इस ट्रैकिंग डिवाइस को आपके ऊपर नहीं लगाएंगे। या आपने रिफंड क्लेम किया आईटीसी का, आईटीसी रिफंड क्लेम करने का मतलब आपका बिजनेस मॉडल ही ऐसा है कि आपका आईटीसी होता ही होता है। जैसे मान लो आप जीरो रेट सप्लाई करते हो तो आपका आईटीसी बनता ही बनता है, या इन्वर्टेड टैक्स रेट स्ट्रक्चर है, इन हालातों में आप लोग आईटीसी का रिफंड क्लेम करते हो तो आपका बिजनेस नेचर ही ऐसा है, मॉडल ही ऐसा है कि आप रिफंड क्लेम करते हो, तो आपके ऊपर भी वन परसेंट की रिक्वायरमेंट हम नहीं लगा रहे क्योंकि आप जेन्युइन दिख रहे हो हमें।
गवर्नमेंट डिपार्टमेंट ये तो चोरी चकारी करेंगे नहीं, तो ट्रैकिंग डिवाइस इनके ऊपर क्यों लगा रहे हो, है ना। या फिर मान लीजिए आपका सफिशिएंट आप ऑलरेडी पे कर चुके हो तो क्यूमुलेटिव देख के चलते हैं, तो ऐसा नहीं कि हर महीने हर हर महीने ही चेक किया जाएगा। अगर पिछले महीने आपने ज्यादा पे कर दिया, दस परसेंट कैश में पे कर दिया, तो अगले महीने की पूर्ति उससे वहां पे करा ली जाएगी। और यहां पर रजिस्टर्ड पर्सन इससे रिलैक्सेशन के लिए रिक्वेस्ट भी कर सकता है। जैसे कि मान लीजिए किसी का सीजनल बिजनेस है, अब जो ऊनी कपड़े बनते हैं, जो वूलन कपड़े बनते हैं आपके, तो ये गर्मियों में बनते हैं और सर्दियों में बिकते हैं। तो जब बन रहे होंगे गर्मियों में तो ये अपना रॉ मटेरियल प्रोक्योर करना, ये सब करना, वो सब करना, तो इनके पास क्रेडिट का ना भंडार हो जाता है। अब गर्मियों में सेल तो हो नहीं रही है, आउटपुट जीएसटी लायबिलिटी जीरो और क्रेडिट का भंडार। अब जैसी सर्दियां शुरू होती हैं तो शुरुआती एक दो महीने के अंदर इन्हें कैश में भरना ही नहीं पड़ता, because इनके पास ऑलरेडी क्रेडिट का भंडार होता है। तो ये बोले भाई साहब हमको चोर थोड़ी ना है, हमारा बिजनेस ही सीजनल है, हम क्या करें। तो ऐसे लोगों को वो रिक्वेस्ट करेंगे कमिश्नर के पास जाकर, तो एक परसेंट की रिक्वायरमेंट से बाहर निकाला जा सकता है। तो एक प्रकार की ट्रैकिंग डिवाइस है और यहां से ट्रैक करके फिर जो मास्टरमाइंड पर्दे के पीछे छिपा बैठा है उसको पेनल्टी के चैप्टर में जाकर ढंग से पेनल्टी लगाई जाती है और अरेस्ट के प्रोविजन भी उसके लिए बनाए जाते हैं। तो ऐसे करके मालिक यहां पर आकर ये बात खत्म हो जाती है। नमस्ते जी, नमस्ते, क्या हाल चाल है आपके? सर जी हम तो बहुत अच्छे हैं, आप बताइएगा। हम भी बहुत बहुत अच्छे हैं, प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। चलें, यस। तो ये चैप्टर है फाइलिंग ऑफ रिटर्न का, ये कॉमन चैप्टर है सीए इंटरमीडिएट और सीए फाइनल वालों के लिए। और जैसा कि हम जानते हैं कि डिपार्टमेंट और टैक्स पेयर का जो रिश्ता है ये एक पति पत्नी वाला रिश्ता है। तो यहाँ टैक्स पेयर ये रहा और डिपार्टमेंट ये रहा। तो पत्नी कह रही कि भाई हिसाब दीजिए, करा दे तो दिया, करा ठीक से नहीं दिया। ठीक से हिसाब देना होता है पति को, तभी तो जस्टिफाई हो पाता है कि इसने जो टैक्स भरा है वो सही है भी या नहीं। और अगर पत्नी को लगता है कि हिसाब यानी कि रिटर्न ठीक से नहीं दी है तो पत्नी का फिर डंडा चलता है, चाहे वो स्क्रूटनी कराए, री असेसमेंट करे, समरी असेसमेंट करे, है ना, या कोई शो कॉज नोटिस डाले, रेड डाले, सर्च करे, सीजर करे, क्या करे। जो सारी फसाद की जड़ जो होती है वो रिटर्न से ही शुरुआत होती है दरअसल, कि एक बार आपने हिसाब दे दिया उसके बाद फिर डिपार्टमेंट उसके ऊपर अपना एक्शन लेगा। जब तक आप हिसाब नहीं दे रहे हो तब तक डिपार्टमेंट शांत बैठा हुआ है, आपका वेट करता है कि आप ठीक से काम करके चलो। ठीक है, तो कुछ बैकग्राउंड में मैंने लिखा है, आप चाहो तो इस पेज का एक स्क्रीनशॉट भी निकाल सकते हो ऐसे करके, और आप कहोगे तो वेबसाइट पर भी मैं इसे डाल दूंगा, तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। सेक्शंस का नाम यहां पर लिखा हुआ है, सेक्शन नंबर 37, 38, 39 एक ब्रैकेट में आते हैं। अच्छा, यहां पर कुल मिलाकर 37 से 48 तक के सेक्शंस पूछे जाते हैं। 37 के अंदर बताया जाता है जीएसटीआर 1 की बातें हैं, 38 में जीएसटीआर 2, 39 के अंदर जीएसटीआर 3 या 3B की बात करी जाती है। उसके बाद सेक्शन नंबर 40 में फर्स्ट रिटर्न जो प्री आरसी पीरियड की होती है। फिर तीन सेक्शंस आते हैं 41, 42, 43। 41 के अंदर है प्रोविजनल आईटीसी, 42, 43 उस प्रोविजनल आईटीसी को मैच कराने की बात करते हैं। अगर मैच हो जाएगा तो प्रोविजनल आईटीसी फाइनल आईटीसी बनेगा और अगर मैच नहीं हुआ तो वो खत्म हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अभी तक ये मैचिंग मैकेनिज्म सरकार लेकर नहीं आई है। अगर सरकार ये मैचिंग मैकेनिज्म ले आई जिस दिन, तो मान के चलिए जो फ्रॉडलेंट एक्टिविटीज हैं वो शायद बहुत बहुत हद तक गिर जाएंगी, सारी चीज ऑटोमेटेड रूट पर आ जाएगी। पर सरकार भी इसे लेकर नहीं आ रही। सरकार इतना बड़ा रिफॉर्म कर दिया, जीएसटी ले आए, इतने सारे चेंज कर डाले, ये मैचिंग मैकेनिज्म सरकार क्यों नहीं ला रही है? सोचने वाली बात है गंभीरता से। ये एक ऐसा टूल है कि जिससे बहुत हद तक चीजें ऑटोमेटेड हो जाती हैं, आपके हाथ में कुछ रहेगा ही नहीं। लेकिन फिर भी सरकार ने इसे टांग के रखा हुआ है, कई वर्ष हो गए हैं, हम इंतजार कर रहे हैं। तो सेक्शन 41 में जो प्रोविजनल आईटीसी की बात करता है, तो जब तक मैचिंग मैकेनिज्म नहीं है तो प्रोविजनल आईटीसी ही फाइनल आईटीसी की तरह ट्रीट किया जाता है। हाउएवर ये सेक्शन 42 43 सिलेबस का हिस्सा नहीं है, ना इंटरमीडिएट ना फाइनल के अंदर। फिर आते हैं 44 और 45 करके सेक्शंस आते हैं। 44 में आता है आपका एनुअल रिटर्न और 45 में आती है फाइनल रिटर्न। जब रजिस्ट्रेशन का कैंसिलेशन हो जाता है तो पे ऑफ करना होता है। हमने लास्ट चैप्टर में देखा था कि एक लायबिलिटी हमें पे ऑफ करनी होती है, अधिकारी नोटिफाई कर देता है कि इतना पैसा आपको देना है अगर आपने धंधा बिल्कुल बंद कर दिया है तो। <clears throat> तो उसके लिए एक फाइनल रिटर्न यानी अंतिम संस्कार जैसे रिटर्न वहां पर जाती है कि भाई जो भी आपका इनपुट कैपिटल गुड्स बचा कुचा था उसके संबंध में आपकी एक लायबिलिटी क्रिएट होती है, तो वो यहां पर देनी होगी। 46, 47 और 48। 46 में आता है नोटिस कि अगर आपने टाइम से हिसाब नहीं दिया पत्नी को तो पत्नी एक चिट्ठी डालेगी। 47 के अंदर लेट फी का प्रोविजन है और 48 के अंदर जीएसटी प्रैक्टिशनर की बातें करी जाती हैं। तो ये रहे तमाम प्रकार के सेक्शंस और ये रहे यहां पर फॉर्म। <clears throat> जीएसटीआर 1 के अंदर आउटवर्ड सप्लाई की डिटेल, 2 के अंदर मतलब या ऐसे कह लीजिए इनवॉइस जो आपने इश्यू किए हैं उनकी डिटेल, 2 के अंदर जो इनवॉइस रिसीव किए हैं उनकी डिटेल, 3 के अंदर कंबाइंड डिटेल जो 3 भी जाता है कि आपके जो इनवॉइस इश्यूड थे और जो रिसीव्ड हैं उनकी कंबाइंड डिटेल बनाकर आप दे रहे होते हैं। उसके बाद जीएसटीआर 4 है। <clears throat> ये कंपोजिशन स्कीम वाले की रिटर्न जाती है, वो भी एनुअली, जीएसटीआर 4 के अंदर एनुअली रिटर्न यहां पर जाती है और अगले फाइनेंशियल ईयर के थर्टीएथ अप्रैल तक ये जाती है। For the time being over the period एक स्टेटमेंट जाता है, भाई साहब इधर स्टेटमेंट जाता है, क्वार्टरली फ्रीक्वेंसी पर जाता है सीएमपी जीरो एट के अंदर, ठीक। जीएसटीआर 5 और 6, 7 और 8। सर जीएसटीआर 5 में क्या है? नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन, यहां पर अपना इनकी रिटर्न जाती है। तो अगर सर इसका जो जुड़वा भाई था कैजुअल टैक्सेबल पर्सन, वो कहां है? वो अपना वहां आ गया ना, नॉर्मल 1 2 3 में आ गया वो। ये नॉर्मल जो फॉर्म्स हैं ये उस कैजुअल टैक्सेबल पर्सन इन्हीं में आ जाता है, ठीक है। ये आईएसडी, टीडीएस और टीसीएस ये आपके इंटरमीडिएट लेवल पर आवश्यक नहीं है, बट फाइनल लेवल पर इनकी जरूरत होती है। इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर की रिटर्न 6 में जाती है, टीडीएस डिडक्टर की 7 में और टीसीएस कलेक्टर की 8 में जाती है, ठीक। अच्छा जी, फिर आता है जीएसटीआर 9, एनुअल रिटर्न की बात करते हैं। 9ए के अंदर अपने जो कॉम्पोजिशन स्कीम को लेके बैठा हुआ है उसकी एनुअल रिटर्न यहां पर जाती है। 9बी में, ये 9बी भी सी इंटरमीडिएट के लिए नहीं है, तो 9बी के अंदर टीसीएस का स्टेटमेंट जाता है, जो टीसीएस कलेक्टर होते हैं एनुअल स्टेटमेंट बन के जाता है। और <coughs> 9सी जो है अपना, इसमें एनुअल रिकंसिलेशन स्टेटमेंट जो ऑडिट होता है बुक्स ऑफ अकाउंट का, और वो मतलब फाइनेंशियल रिपोर्टिंग और टैक्सेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से जो जो कुछ एक भिन्नताएं होती हैं आपके बुक्स ऑफ अकाउंट के अंदर, तो उनके लिए एक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट बन के जाता है। जैसे मान के चलिएगा कि कोई आपने like free of cost supply यहां पर कर दी है, हम्म, तो टैक्सेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से तो उसकी एक ओपन मार्केट वैल्यू निकाली जाती है, लेकिन फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के एंगल से उसका वैल्यूएशन किसी और वैल्यू पर आ सकता है। तो ये जो डिफरेंसेस आते हैं बेसिकली, तो इसको रिकंसाइल करते हुए एक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट देना होता है। 10 में फाइनल रिटर्न है और जो 11 है वो रिफंड वालों के लिए है कि भाई जिनको रिफंड चाहिए होता है यूआईएन होल्डर, वो 11 के अंदर अपना ये फॉर्म सबमिट कर देंगे। रिवाइज रिटर्न का यहां पर कोई चक्कर नहीं है, वो इसलिए नहीं है क्योंकि हम जब चाहे जब अपने ऑलरेडी फाइल्ड रिटर्न या स्टेटमेंट के अंदर करेक्शंस कर सकते हैं, करेक्शंस चिपका सकते हैं, इसलिए हमें होल रिटर्न को रिवाइज करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, ठीक है। क्योंकि आपने देखा, मैंने आपको पोर्टल पे दिखाया था, जब जीएसटीआर 1 फाइल करते हैं, 3B file करते हैं, तो वहां पर अमेंड करने का ऑप्शन बिल्कुल आ रहा होता है कि आप अमेंड कर सकते हैं इनवॉइस को, आप अमेंड कर सकते हैं डेबिट नोट को, क्रेडिट नोट को, तो वहां पर वो प्रॉपर टेबल स्टिकर्स बने हुए होते हैं, वहां पर वैसे करके आ रहा होता है। ठीक साहब, यस सर।
तो उसके बाद में <coughs> रेक्टिफिकेशन कब तक की जा सकती है, तो कहते हैं कि जैसे ये पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर है तो इसका अगला साल आएगा, अगले साल का मिड आएगा, मिड है सितंबर का मंथ, उस महीने की रिटर्न की ड्यू डेट पड़ेगी ट्वेंटियथ अक्टूबर, तो ट्वेंटियथ अक्टूबर की डेट और, और एनुअल रिटर्न फाइलिंग की date which ever is earlier, जो दोनों में पहले आ जाए वहां पर तक आप अपना ये काम मेरा बच्चा कर सकते हो, रेक्टिफिकेशन वहां तक आप अपनी डाल सकते हो, ऐसे करके बोल दिया जाता है। ये छोटी सी बात बतलाई गई है, हालांकि बहुत जरूरी नहीं है, पहले सब लोग जानते हैं कि सप्लायर रेसिपिएंट दोनों के सर पर पोर्टल नाच रहा है। ये G S T R one file करता है, टू ए टू बी में रिफ्लेक्ट होता है, फिर यहाँ पहुंचती है चीज़ें और उसके बाद फिर ये अपना यहाँ पर आकर लाइक जो थ्री बी वगैरह है उसे फाइल करके चलता है। तो जहां तक सवाल है डेट्स का, तो जो G S T R one है उसकी डेट्स क्या हैं सर? उसकी डेट है ग्यारह तारीख और तेरह तारीख। नॉर्मली ग्यारह तारीख है, लेकिन अगर Q R M P scheme का आप पार्ट बने हुए हैं तो वहां पर जो इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी I F F है उसके लिए तेरह तारीख रखवाई जाती है। तो दो डेट्स हैं, ध्यान दीजिएगा। दूसरा जो थ्री बी है उसकी क्या है सर? थ्री बी के लिए नॉर्मली जो डेट्स है वो अगले महीने की बीस तारीख है, लेकिन अगर हम Q R M P scheme को लेकर बैठे हुए हैं तो वहां पर क्यू आर एम पी के लिए डेट्स दो हो जाती हैं, एक बाईस और एक चौबीस तारीख। ये है पेमेंट की डेट और रिटर्न फाइल करने की डेट हो जाती है पच्चीस तारीख। बाईस तारीख किन के लिए है सर <coughs> और चौबीस किसके लिए? भाई हम यहां दिल्ली यानी कि नॉर्थ में हैं, हम नॉर्थ इंडिया में हैं, तो हमारे लिए नॉर्थ और ईस्ट वालों के लिए तो है चौबीस तारीख एंड रेस्ट ऑफ इंडिया के लिए बाईस तारीख का प्रावधान यहां पर Q R M P scheme के अंदर किया जाता है। तो वैसी वाली बात निकल के आती है, हालांकि ये भी आपको देखने की आवश्यकता नहीं क्योंकि it is understood common sense है। तो यहां से बेसिकली हम लोग बात करते हैं कि किस तरह से है। तो नील रिटर्न भी देनी मैंडेटरी होती है, ये बात भी हम अच्छे से जानते हैं मेरे कबूतर, और पेमेंट का होना बेहद जरूरी है एक रिटर्न को वैलिड रिटर्न कहे जाने के लिए, राइट? <clears throat> यस सर। तो G S T R one की डेट मैंने अभी आपको बताई है ग्यारह और तेरह, और अगर अमेंडमेंट उसमें हो रही है, वापस लौट के आ रहा है, जैसे यहां से होता है ना कि भाई आपने फाइल कर दिया फिर वहां से कुछ दिक्कतें आई, तो फिर यहां पर आकर आप उसे सोलह सत्रह तारीख तक अगेन फाइल कर सकते हैं। पर ये सोलह सत्रह जैसी बात कभी प्रैक्टिकल लाइफ में आती नहीं है निकल के, क्योंकि इस तरह की सिचुएशंस पैदा ही नहीं होती। वो इतना उन्होंने मैकिंग, मैचिंग मैकेनिज्म अभी एक्टिवेट नहीं किया है, तो इतना हद तक वो सारा प्रोसेस एक दूसरे पे ट्रांसफर नहीं हो पाता है। तो फिर बात करते हैं यहां पर आकर जीएसटीआर 2 की। तो जो अपना जीएसटीआर 2 है मेरे बच्चा, तो उसकी जो डेट रखवाई गई है वो है 15 तारीख तक। जब जीएसटीआर 1 की विंडो क्लोज हो जाती है तो जीएसटीआर 2 की विंडो खुल जाती है और वहां 15 तारीख तक अपना फाइल किया जा सकता है। But as of now practically GSTR 2 है नहीं, पर सिलेबस में दे रखा है तो वो करवाना पड़ेगा मालिक। अब ये एक्टिवेट नहीं हुआ है क्योंकि नॉर्मल कॉन्सेप्ट जीएसटीआर 1 2 3 का है, तो अभी एक्टिवेट कौन सा है, जीएसटीआर 1 है, और 2 3 का जो काम है वो अकेला 3B कर रहा है। 2 3 का काम अकेला 3B यहां पे करके चल रहा है। 2 के तहत रेसिपिएंट अपना क्रेडिट ई क्रेडिट लेजर तक पहुंचाता है और वहां से उसे क्लेम करता है सारा का सारा। तो ये जितना भी वर्क है 2 और 3 का वो सारा का सारा 3B के द्वारा ही करवाया जा रहा है। अच्छा जी, तो जो जीएसटीआर 1 2 3 है, ये जो <coughs> कॉन्सेप्ट है ये दरअसल इन लोगों पे लागू नहीं होता। जैसे नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन हो गया, TDS collector, TDS deductor, input service distributor, इनके लिए ये लागू नहीं होता। क्यों? क्योंकि दरअसल इनका सीन अलग है। ये रजिस्ट्रेशन तो रखते हैं जीएसटी में, लेकिन इनका पर्पज अलग होता है। जैसे टीडीएस डिडक्टर का, चूंकि टीडीएस डिडक्ट करने का राइट उसे दिया है इसलिए उसका रजिस्ट्रेशन हो गया। मतलब उसका ऑब्जेक्टिव कोई जीएसटी भरने के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं है, वो टीडीएस डिडक्ट करके जमा कराना था, इसलिए बस रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है as a TDS deductor. Similar pattern पर टीसीएस कलेक्टर, ऐसे होता है इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर। तो इनका टर्नओवर वगैरह से वैसे अदरवाइज कोई लेना देना नहीं है, स्पेशल लोग हैं, स्पेशल तरीके से छोटी सी रिटर्न चली जाती है। तो in the capacity of ISD, TCS collector, deductor, इनकी अलग अलग रिटर्न होती है। और मजे की बात यह कि सीए इंटरमीडिएट में तो ये आईएसडी, टीडीएस कलेक्टर और डिडक्टर का कॉन्सेप्ट खत्म ही कर रखा है कि बच्चे जब फाइनल में पहुंच जाए तब पढ़ाना इन बड़ी बड़ी बातों को। वैसे बता दूं इनके लिए जीएसटीआर के फॉर्म नंबर 6, 7 और 8 अलग से हैं जो इस्तेमाल किए जाते हैं। जो आपका ये नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन है इसका जाता है जीएसटीआर 5 के अंदर, और कंपोजिट डीलर जो है अपना उसका सीएमपी 08 के अंदर क्वार्टरली स्टेटमेंट्स जाते हैं, और जीएसटीआर 4 के अंदर अगले साल के 30 अप्रैल तक उसकी ये रिटर्न यहां पर चली जाती है। मैं बात करता हूं आपसे एनुअल रिटर्न को लेकर। तो मेरे बच्चा एनुअल रिटर्न में ना तो मैं एक छोटी सी एक क्रक्स टेबल को हमेशा दिमाग में रख के चलना। ये लेटेस्ट अमेंडमेंट है और यहां पर बेस्ड क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखना। इस टेबल के माध्यम से मैं आपको बताता हूं, आप चाहें तो टेबल का फोटो भी इसका ले सकते हैं। तो <coughs> यहां पर दो बातें देखने जा रहे हैं, एक एनुअल रिटर्न और दूसरा है रिकॉन्सिलेशन स्टेटमेंट। जो एनुअल रिटर्न है उसका फॉर्म 9 या 9A होता है, रेगुलर स्कीम में हो तो 9 है, अदरवाइज 9A है।
और जो रिकंसिलेशन स्टेटमेंट है उसका जो फॉर्म आता है वो आपका नाइन सी आता है, नाइन सी नहीं नाइन सी निकल के आता है। तो यहां पर बोला जाता है कि अगर आपका जो टर्नओवर है वो दो करोड़ तक सीमित है तो मौज करो, ना आपको एनुअल रिटर्न देनी है और ना ही आपको रिकंसिलेशन स्टेटमेंट देना है। अगर आपका टर्नओवर दो से पांच के बीच में फॉल करता है, दो से ऊपर लेकिन पांच तक सीमित है, तो आपको थोड़ा सा कंट्रोल बढ़ाया गया, आपको एनुअल रिटर्न देनी है, रिकॉन्सिलेशन स्टेटमेंट आपको नहीं देना है। लेकिन अगर आपका टर्नओवर पांच करोड़ से ऊपर जा रहा है तो फिर आपको दोनों स्टेटमेंट देने पड़ेंगे, एनुअल रिटर्न भी देनी है मेरे कबूतर, और आपको रिकॉन्सिलेशन स्टेटमेंट भी यहां पर देना होगा। राइट है सर? हाँ सर बिल्कुल राइट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जैसा कि मैंने बताया दो करोड़ तक इनमें से कोई सा भी नहीं देना है, ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन इसके लिए एनुअल रिटर्न के लिए बात को थोड़ा सा ना घुमा के बोलते हैं ये ये उन पिछले कई सालों से ऐसे ही बोलते आ रहे हैं। एक तो तरीका ये होता है कि सेक्शन के अंदर स्पेसिफिकली या रूल के अंदर लिख दिया जाए कि दो करोड़ तक वालों को, दो करोड़ तक वालों को ये आपके एग्जाम्पशन जो है, मतलब ये एनुअल रिटर्न नहीं देनी है, क्लियर कट पहले से बता दिया जाए। एक तो तरीका ये होता है। एक तरीका ये होता है कि एवरी ईयर के लिए लास्ट मोमेंट पर हर साल बताते हैं। लॉ में देखोगे तो लॉ में ऐसी कोई एग्जाम्पशन नहीं दे रखी कि दो करोड़ तक वालों को एनुअल रिटर्न नहीं देनी। वो हर साल सरकार एक नोटिफिकेशन जारी करती है और नोटिफिकेशन जारी करके ये बताती है कि भाई दो करोड़ तक वालों को एनुअल रिटर्न नहीं देनी। मतलब बात वो कुछ ऐसे मान के चलिएगा कि पर मान लो आपका बैच चल रहा है, ठीक है, और तीन दिन बाद मुझे एक जरूरी काम पड़ सकता है, तो मैं आपको एक इंडिकेशन दे रहा हूं कि भाई हो सकता है तीन दिन बाद छुट्टी हो। आप क्या बोलोगे? सर आज ही बता दो छुट्टी है या नहीं है, करनी है तो कर दो, कोई दिक्कत नहीं है सर, ताकि हम अपना शेड्यूल अकॉर्डिंगली प्लान कर सकें। मैंने कहा नहीं अभी नहीं बता सकता, बाद में बताऊंगा, क्योंकि छुट्टी करनी भी पड़ सकती है और नहीं भी करनी पड़ सकती है। तो मैंने क्या किया, अभी क्लियर कट नहीं बताया, असमंजस में रखा, और जब लास्ट मोमेंट आया, क्लास का टाइम हुआ, उससे आधा घंटे पहले मैसेज करवा दिया कि भैया आज की छुट्टी है। तो बात तो पहले जैसे ही रही, लेकिन क्या है कि थोड़ा सा पहले से पता होता है तो व्यक्ति माइंडसेट अपना अकॉर्डिंगली रख के चलता है। तो छुट्टी पहले भी होती, पहले से क्लियर कर देते, और छुट्टी अब भी हुई है। वही चीज यहां पर है। लॉ और रूल्स पढ़ोगे तो इंटरप्रिटेशन यही आएगी कि दो करोड़ तक वालों को एनुअल रिटर्न देनी है, लेकिन जब से जीएसटी आया है तब से लेकर हर साल, साल दर साल वो यही कहते आए हैं कि भैया आपको यहां पर <clears throat> एनुअल रिटर्न दो करोड़ तक वालों को नहीं देना है। ठीक, तो दो करोड़ तक वालों को कुछ नहीं देना, दो से पांच वालों को एनुअल रिटर्न देनी है, रिकॉन्सिलेशन नहीं देना, एंड पांच करोड़ से ऊपर वालों को दोनों स्टेटमेंट देने होते हैं। मजे की बात सुनिएगा, पहले ये क्या था, यहां पर रिकंसिलेशन स्टेटमेंट देना होता था, और ये कौन तैयार करता था, एक सीए या जो अपना सीएमए है, और इसमें ये सर्टिफाई करते थे कि भाई हाँ इस तरह से रिकंसिलेशन स्टेटमेंट है, जीएसटी ऑडिट होता था और उसके बाद ही बन के जाया करता था। लेकिन अब जीएसटी ऑडिट को इन्होंने यहां से हटा दिया है। एक बात बताइए, और कह रहे कि self certified, self certified reconciliation statement आप देकर चलेंगे। अब क्या असेसी इतना समझदार हो गया है <laughs> कि सीए वाला काम वो खुद ही कर लेगा? The answer is no. तो काम तो अभी भी सीए ही करेगा, लेकिन सीए की कलम बच गई है, सीए की कलम बच गई है। अब सरकार तो भैया सीए के पीछे पड़ी हुई है, कभी कहती है जीएसटी ऑडिट खत्म कर दो, कभी कहते हैं आईआईए बनाएंगे हम, कभी एसटीसी करेंगे, पता नहीं क्या सरकार लग रही है सीए के पीछे। तो यहां पर फिर भी ये जीएसटी ऑडिट खत्म किया है, तो मैं तो इसे पॉजिटिव एंगल से देख रहा हूं कि काम तो अभी भी सीए करेगा, सीए के कारोबार पर कोई फर्क नहीं आया, लेकिन अब उसकी गर्दन बच गई है कि कुछ भी गलत होगा तो पहले सीए को पकड़ा जाता था क्योंकि उसके साइन थे, लेकिन अब वैसा कुछ भी नहीं है। तो यहां दाग तो है ये, लेकिन दाग अच्छे हैं, ठीक। दूसरा, ये एनुअल रिटर्न और ये रिकंसिलेशन किन किन को देना ही नहीं होता, जो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड आउट हैं। तो सर जो आउट हैं वो वाले लोग हैं अपने जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट और जो टिंट वाले हैं। ये टिंट कौन है sir? TDS collector, TDS deductor, input service distributor, non resident taxable person. तो ये जो लोग हैं ना अपने ये वाले, ये casual taxable person, NRTP, ISD वगैरह जितने भी लोग हैं आपके, टिंट, टिंट बोलते हैं इसको, टिंट। तो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट और टिंट को ये यहां पर देने की आवश्यकता नहीं है, दोनों में से कोई सा भी स्टेटमेंट, राइट। मैंने समय लगाया इस बात के ऊपर ज्यादा। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं मेरे कबूतर। कंपोजिट डीलर, ये बात अपनी हो गई है, तो सीएमपी ओवर द पीरियड ये जाएगा, जीएसटीआर फोर के अंदर रिटर्न चली गई और नाइन ए के अंदर एनुअल स्टेटमेंट इनका चला जाता, जो हम अभी बात एनुअल रिटर्न चली जाती जो हम अभी बोल रहे थे कि अगले अगले साल के इकतीस दिसंबर तक देनी होती है। नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन, वही इनकी रिटर्न भी अगले महीने की 20 तारीख तक ही जानी होती है, लेकिन लास्ट वाले जो रिटर्न होगी, तो क्योंकि इनकी जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होता है वो कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड शादी करते हैं ना ये, तो आरसी एक्सपायर हो रही होती है, तो आरसी एक्सपायरी की डेट पर प्लस सेवन डेज कर दीजिए, ये वाली डेट और अगले महीने की नॉर्मली जो 20 तारीख आती है वो date, which ever is earlier, जो दोनों में पहले फॉल कर रही हो वहां पर आपको ये रिटर्न फाइल कर देनी होगी वैसे करके। तो जैसे मान लीजिए आपकी आरसी जून का महीना था, तेरह जुलाई को यहां पर आरसी एक्सपायर हो रही है और बीस जुलाई को नॉर्मली आपको रिटर्न देनी थी, तो उसमें सात दिन रखेंगे तो इत्तेफाक से यहां पर तो बीस जुलाई ही निकल के आएगा, लेकिन अगर आरसी एक्सपायर हो रही होती दो जुलाई को, तो दो में सात रखेंगे तो नौ जुलाई आएगा, नौ जुलाई और बीस जुलाई which ever is earlier, यहां पर आपको रिटर्न फाइल करनी है। और अगर आपकी आरसी जो एक्सपायर कर रही है अट्ठारह जुलाई को एक्सपायर कर रही है तो सात दिन ऐड कीजिएगा, वो आ गया पच्चीस जुलाई, पच्चीस जुलाई और बीस जुलाई विच एवर इज अर्लियर, यानी कि बीस जुलाई यहां आपको अपनी रिटर्न सबमिट कर देनी होगी। ठीक सर।
जो आईएसडी है, जीएसटीआर 6 7, ये इंटरमीडिएट के लिए नहीं है, ये तीनों। हालांकि वैसे आईएसडी की रिटर्न 6 में जाती है अगले महीने की 13 तारीख तक, और 7 और 8 ये टीडीएस डिडक्टर और कलेक्टर रिटर्न फाइल करते हैं अगले महीने की 10 तारीख तक, ठीक साहब। और जो टीसीएस वाला होता है इसे एक एनुअल स्टेटमेंट भी यहां पर मालिक देना होता है जी। नाइन बी के अंदर पर्सन हुज आरसी कैंसल्ड, जिसकी आरसी कैंसिल कर दी गई है तो उसे फाइनल रिटर्न देनी होती है अंडर सेक्शन 45 कर दी गई है या उसने करवा ली है। पिछली क्लास में रजिस्ट्रेशन चैप्टर में हम लोग देख रहे थे कि भाई अगर ऐसा कुछ होता है तो पे ऑफ करनी पड़ती है लायबिलिटी, तो उसी का पूरा ब्यौरा यहां पर देना होता है। तो कहते कि जो वहां पर भी आपका कैंसिलेशन का ऑर्डर आया है तो आप ये देखो कि आपकी जो आरसी कैंसिल हुई है वो प्रोस्पेक्टिव हुई है या रेट्रोस्पेक्टिव हुई है। अगर प्रोस्पेक्टिव कैंसिलेशन है कि जैसे मान लो आज आ गई यहां पर कि भाई साहब अप्रैल के महीने में एक सपोज करो 1 अप्रैल को आपका ये कैंसिलेशन का ऑर्डर आ गया और इसमें लिखा हुआ था कि कैंसिलेशन इफेक्टिव होगा आपका 1 मई से जाकर वैसे करके, तो फिर आपकी जो फाइनल रिटर्न बनेगी वो 3 महीने के अंदर अंदर देनी होती है। 3 महीने कहां से? ऑर्डर की डेट से या इफेक्टिवनेस की डेट से? सर इफेक्टिवनेस की डेट से, which ever is later, ठीक है जी। दूसरा, अगर रेट्रोस्पेक्टिवली आपका 3 महीने 1 अप्रैल को ऑर्डर आता है और उसमें यह लिखा होता है कि आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर रहे हैं with effect from 1 January back date से, तो आपको 3 महीने के अंदर रिटर्न फाइल करनी है। 3 महीने कहां से आएंगे? लॉजिकली सोच कर देख सकते हैं, ऑब्वियस सी बात है, विच एवर इज लेटर. तो इफेक्टिव डेट ऑफ कैंसिलेशन और clearance order whichever is later, वहां से 3 महीने के भीतर भीतर आपको अपनी फाइनल रिटर्न देनी होती है अंडर सेक्शन 45। वैसे करके यहां पर मैंने बात को बता रखा है मेरे कबूतर, ठीक है सर। उसके बाद में आता है आपका ये यूआईएन होल्डर, जीएसटीआर 11 के अंदर रिटर्न जाती है और <clears throat> अगले महीने के 28 तारीख तक। पहले सरकार पूरा कलेक्शन कर रही है, जो पैसे आने वाले हैं आन दीजिए, और उसके बाद 28 तारीख को कह रहे हैं कि भैया तू भी अपना आ सकता है रिफंड मांगने के लिए। आगे है फर्स्ट रिटर्न। फर्स्ट रिटर्न का जो कॉन्सेप्ट है ये क्या है, प्री आरसी पीरियड की हम यहां पर बात करके चल रहे होते हैं। कैसे करके सर जरा देखिए, यहां पर मान लीजिए आप लिमिट को पार कर गए थे, 22 से 24 के अंदर आपका रजिस्ट्रेशन तय हो गया था, जैसे रिश्ता तय होता है ना, यहां पर तय हो गया था। आपने तैयारियां करनी शुरू कर दी हैं, पीली चिट्ठी भी चली गई है और बाकी जो सेरेमनी वो भी हो रही है, और यहां पर आकर शादी हो जाती है, ठीक। अब ये जो पीरियड है आपका, इसे बोलते हैं pre RC period. In between the person liable to pay GST होता है, हाँ सर। और आपको ध्यान होगा इसी पीरियड के लिए हमें रिवाइज्ड इनवॉइस भी डालने की जरूरत पड़ जाती है आरसी ग्रांट होने के एक महीने के भीतर भीतर। अब ये कह रहे हैं यहां पर आकर कि प्री आरसी पीरियड का जीएसटी भी जाएगा तो इसकी रिटर्न भी आपको सबमिट करनी पड़ेगी। हालांकि कोई फॉर्म वॉर्म आपको नहीं दे रखा है, बट स्टिल बोल रखा है कि फर्स्ट रिटर्न आपको यहां पर देनी होती है। तो प्रैक्टिकल लाइफ में तो नॉर्मली जो पहली नॉर्मल रिटर्न जाती है उसी के अंदर ये डिटेल्स भी आपकी वहां पर आ जाती है, ठीक है। तो <clears throat> यह हमारी बात होगी, न्यू रेस्टोरेंट की बात होगी मालिक। एंड उसके बाद में फिर आता है आपका ये वाला point, notice to return defaulter. Yes sir, जो ठीक से काम नहीं कर रहे होते हैं उनको यहाँ नोटिस जाता है, जिनकी एनुअल रिटर्न <clears throat> या फिर कंबाइंड रिटर्न या फाइनल रिटर्न नहीं जाती है तो नोटिस जाएगा जीएसटीआर थ्री ए के अंदर अंदर कि भाई आप अपनी रिटर्न फाइल कर दीजिएगा। कर दी तो <clears throat> बहुत अच्छी बात है, पंद्रह दिन के अंदर रिटर्न फाइल कर दीजिए, कर दी तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं करेंगे तो उनके ऊपर पेनल्टी लगा दी जाती है। पेनल्टी में अमाउंट दे रखा है सौ रुपये, यहां पर सौ रुपये पर डे जो मैक्सिमम जा सकता है आपका पांच हजार तक। ध्यान से देखिएगा यहां पर चेंज है, ये सौ रुपये पर डे, ये जो थ्योरेटिकल लिमिट है सौ रुपये पर डे, मैक्सिमम है पांच हजार तक, ठीक। <clears throat> सरकार ने ये हंड्रेड रुपीज जो पर डे था इसको रिड्यूस कर दिया, मैक्सिमम लिमिट तो यही है लेकिन प्रैक्टिकली लिमिट को रिड्यूस कर दिया, कहा पच्चीस रुपए पर डे रख के चलेंगे। दूसरा, अगर रिटर्न निल की है तो हम इसे दस रुपए पर डे रख के चलेंगे। तो जब यहां पर जो वेरिएबल वाली लिमिट थी आपकी, ये सरकार ने इसमें रिलैक्सेशन दे दिया। तो मेरा पॉइंट सिर्फ इतना सा है कि जो ये जो एब्सोल्यूट लिमिट दे रखी है, फिक्स्ड लिमिट दे रखी है, इसमें भी रिलैक्सेशन मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए? हाँ सर, मिलना चाहिए। मैं पूरी आत्मा से आपको यहां पर रिवीजन करा रहा हूं, आप भी अकॉर्डिंगली पूरी आत्मीयता के साथ बातों को पकड़िएगा, ठीक है। तो जब यहां पर रिलैक्सेशन दे दिया वेरिएबल टर्म्स में, तो यहां पर भी तो आना चाहिए ना। हाँ सर, तो इसी के लिए मेरे बच्चा <clears throat> यहां सरकार ने ये जो पांच हजार का जो अमाउंट था इसको रिड्यूस किया है। कैसे करके भला? <clears throat> यहां पर बोलते हैं कि देखो, अगर आपकी नील की रिटर्न है तो पांच हजार की बजाय हम इसे ढाई सौ रुपए पड़ेंगे। भाई साहब, अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर लिमिटेड था डेढ़ करोड़ तक, तो पांच हजार की बजाय हम उसको एक हजार रख के चलेंगे। अगर आपका ये एग्रीगेट टर्नओवर डेढ़ करोड़ से लेके पांच करोड़ के बीच में झूल रहा है तो हम आपके लिए पांच हजार को ढाई हजार पढ़ के चलेंगे। लेकिन आपका टर्नओवर पांच करोड़ से ऊपर का है तो, तो फिर पांच पांच ही रहेगा, फिर उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो क्या किया, निल रिटर्न डेढ़ से पांच तक, सॉरी निल रिटर्न और डेढ़ करोड़ तक और डेढ़ करोड़ से ऊपर बट पांच करोड़ तक, ये तीन स्टेज पर रिलैक्सेशन है। कितना है, ढाई सौ रुपये, एक हजार और ढाई हजार कर दिया गया है instead of rupees five thousand rupees, right? Yes.
अच्छा जी, <clears throat> उसके बाद में अच्छा दूसरी एक और बात बताऊं, ये जो लिमिट दे रखी है आपकी ये सीजीएसटी एक्ट के अंदर है। जब इन्हीं लिमिट्स को आप आईजीएसटी में पढ़ोगे तो ऑब्वियस सी बात है सारा का सारा अमाउंट आपका डबल पढ़ा जाएगा। ओके, अच्छा जी, अब मेरे कबूतर जीएसटी ये तो थी आपकी लिमिट बढ़ाई हमने जीएसटीआर 1 और 3B के लिए। अगर बात हो जीएसटीआर 4 के लिए तो, तो 4 के लिए बोलते हैं कि जो 5000 है नील के लिए 250 पढ़ा जाएगा, और अदर्स के लिए, अदर्स मतलब जहां पर भी आपकी टैक्स लायबिलिटी बनती है वहां पर यह आपका 1000 पढ़ा जाएगा। ऐसा क्यों बोला गया है? क्योंकि देखिए नॉर्मली आप कंपोजिशन स्कीम में तब होते हैं जब प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में आपका जो कारोबार है या तो 50 लाख तक अगर सर्विस फोकस्ड स्कीम है तो, और गुड्स फोकस्ड है तो मैक्स टू मैक्स 1.5 करोड़ तक जा सकता है। 1.5 करोड़ के ऊपर होकर कल्पना भी नहीं की जा सकती आप कंपोजिट डीलर में आओगे। तो देखा जाए तो उनका कारोबार प्रैक्टिकली देखा जाए तो मालिक ये वही आ गया ना, यहां पर अदर्स का मतलब तो वही आ गया ना 1.5 करोड़ तक, क्योंकि मैं यहां पर ये तो अजम्पशन नहीं ले सकता कि पिछले साल में आपका 2 करोड़ रहा होगा, क्योंकि 2 करोड़ अगर रहा होगा तो आप कंपोजिशन में आई कैसे सकते हो, तो वहां पर वो चीज गलत हो जाती है। तो प्रैक्टिकली ये अदर्स वाले केस के अंदर बोल दिया गया, मतलब that is maximum up to, that is ये मैक्सिमम हो सकता है अप टू 1.5 सीआर तक जा सकता है। तो इसके लिए वही ऊपर वाली जो दो लिमिट थी उन्हीं को कॉपी करके नीचे यहां पर मार दिया गया है ऐसे करके। जीएसटीआर 7 डिलेड फर्निशिंग अगर आपने किया है तो वहां पर ये जो 5000 था उसकी बजाय 1000 यहां पर लिख दिया गया है। I think ये टेबल आपको याद हो गई होगी, मुझे ऐसी उम्मीद है, लेटेस्ट अमेंडमेंट है ये। ओके, तो नील के लिए नॉर्मली 250 है और अप टू 1.5 के लिए 1000 है, 1.5 से 5 तक के लिए 2500 करवा दी गई है, और फिर उसके लिए तो फिर नॉर्मल है, 3 स्टेज पर सिर्फ रिलैक्सेशन था। कॉम्पोजिशन स्कीम वाले के लिए पहले 2 पॉइंट कॉपी कर लिए गए हैं, और इसके लिए टीडीएस वाले के लिए हम जो कह रहे हैं जीएसटीआर 7 के लिए, तो उसके लिए इन्होंने बोला है यहां पर आकर साहब ये 1000 कर दिया है। इसको यहाँ ठीक कर लेना, ये जीएसटीआर 4 लिखा था ना, मैंने 4 को काट के ना 7 किया है, ठीक से इसको काट के 7 किया है मैंने सबसे नीचे बॉटम पे, ठीक है। अच्छा जी, ओके सर, तो ये अपनी बात यहां पर हो गई मालिक। एंड उसके बाद हम कहते हैं कि निल रिटर्न, तो अगर आप निल की रिटर्न फाइल कर रही हो तो आप एसएमएस के थ्रू भी रिटर्न अपनी फाइल कर सकते हो। कैसे करके भला, तो यहां पर पूरा प्रारूप बता रखा है कि आपको एक एसएमएस करना होता है निल थ्री बी और अपना रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह करके, और फिर एक ओटीपी आपके पास में आएगा, कोड आएगा, उसको आप कंफर्म करेंगे सीएनएफ करके थ्री बी करके, और आप कोड डाल देंगे तो आपकी रिटर्न एसएमएस के थ्रू जा सकती है। तो लेकिन ये तब जाएगी जब आपके पास हो नथिंग टू डिक्लेयर, ना तो आपकी कोई आउटपुट साइड में ट्रांजैक्शन है, ना आपकी कोई इनवर्ड साइड में ट्रांजैक्शन है, you have nothing to declare, मतलब जबान बिल्कुल बंद है, खामोश, कुछ भी नहीं बताने के लिए। निल रिटर्न का मतलब ये बिल्कुल नहीं कि आपकी कैश लायबिलिटी निल बन रही है। मान लो मैंने एक पर्टिकुलर मंथ के अंदर इनवर्ड सप्लाई ली है, आईटीसी मेरे पास में बनता है, बट मेरी आउटवर्ड ट्रांजैक्शन कुछ भी नहीं थी, दुकान बंद रही लेकिन इनवर्ड सप्लाई जरूर ली थी मैंने, तो क्या मैं यहां एसएमएस के थ्रू भर सकता हूं? नहीं, मतलब एसएमएस तो सिर्फ निल लिख के जा रहा ना उसमें, तो निल मतलब कोई कुछ है ही नहीं, आपके पास एक शब्द भी नहीं बोलने के लिए, कंप्लीट लॉकडाउन रहा है आपका, तो ना इनवर्ड साइड में कुछ हलचल है ना आउटवर्ड साइड में कुछ हलचल है, उसे बोलते हैं nil return, nothing to declare in any column. तो वहां पर ये आप अपना three B G S T R one C M P zero eight आप नील फाइल कर सकते हो through S M S, right sir, okay जी। <clears throat> आगे बात करते हैं यहां पर जीएसटी प्रैक्टिशनर की। सेक्शन 48 में और साथ में सपोर्टिव रूल्स हैं तो उनके साथ इसका जिक्र किया जाता है। जीएसटीपी मैंने पूरी समरी बनाकर दी, मतलब पूरा अच्छे से इन तमाम प्रकार के प्रोविजंस को एनालाइज करके और एक इसमें ढाल के दिया है। सेक्शन 2, सब सेक्शन 55, सेक्शन 48 और ये रूल्स को मिलाकर दो पेज में मैंने आपको डाल के दिए सारी चीजें। जीएसटीपी कॉन्सेप्ट आता ही क्यों है? टैक्स पेयर सारा काम खुद नहीं कर सकता, इसलिए कुछ काम के लिए उसे एक वर्किंग हैंड की आवश्यकता पड़ती है, हेल्पिंग हैंड की आवश्यकता पड़ती है, लेकिन सीए को या वकील को अफोर्ड कर नहीं सकता, तो सस्ते दामों पर जीएसटीपी, जीएसटी प्रैक्टिशनर उसकी मदद यहां पर आकर कर देता है। वर्क प्रोफाइल क्या होगा? जितने भी ये कंप्लायंसेस हैं, कम्युनिकेशंस हैं, पति पत्नी के बीच के जो कंप्लायंसेस हैं उन्हें यही पूरा करता है जीएसटी प्रैक्टिशनर, ठीक, ओके। रजिस्ट्रेशन, रिटर्न, दूध ब्रेड अंडे ले आना, नहीं नहीं ऐसे नहीं, मतलब return, compliance scheme, payment of refunds, मतलब रिफंड के लिए एप्लीकेशन डालना, तो ये जो कंप्लायंस का कम्युनिकेशन है यहां पर एक मीडिएटर के रूप में काम करता है आपका ये जीएसटी प्रैक्टिशनर, ठीक है, यानी सीए वाला काम करता है बट फीस इसकी कम होती है वैसे करके, ठीक है। तो यहां पर जो जीएसटीपी काम करता है, अगर कुछ उल्टा पुल्टा हो जाए तो उसकी जो अल्टीमेट जिम्मेदारी वो किसकी होगी? अब सीधी सी बात है भैया, सीए के थ्रू भी आप काम करा रहे हो, कुछ गलत हो जाता है तो नोटिस तो क्लाइंट को ही आएगा ना, टैक्स पेयर को ही आएगा ना, क्योंकि ये माना जाता है कि जो भी काम आप किसी दूसरे व्यक्ति को ऑथराइज करके करा रहे हो तो उसकी संपूर्ण जानकारी आपको है। आप ये कहकर पल्ला नहीं झाड़ सकते अपना कि भाई साहब मुझे तो पता नहीं था, इसने कर दिया, ऐसे कर दिया, इसको पकड़ो, आप ऐसा नहीं कह सकते हैं। तो जीएसटीपी जो भी आपके लिए कर रहा है उसकी पूरी की पूरी जिम्मेदारी आप ही की है, कुछ भी गलत हुआ तो जिम्मेदार आप ही यानी क्लाइंट ही वहां पर होता है। प्रोसेस कैसे अपॉइंट करते हैं इसको, फॉर्म है जीएसटी पीसीटी जीरो फाइव करके फॉर्म आता है और उसमें आप डिटेल्स वगैरह ये फिलअप कर देते हैं और दैट्स इट मालिक। और ये जीएसटीपी का एग्जाम होता है NACIN, national academy of customs and indirect taxes and narcotics के द्वारा इसका एग्जाम लिया जाता है। एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम होता है, साल में दो बार एग्जाम होता है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं, आप उन्हें पास कीजिएगा, आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा और आपका नाम जीएसटी पोर्टल पर आ जाएगा और कोई भी आपको अपने एरिया में सर्च कर पाएगा, ढूंढ पाएगा, तो आपका नाम जीएसटी पोर्टल पर आ जाता है, ठीक है जी, यस सर। तो क्लाइंट अपने आप ढूंढ लेगा, आपको घर से बाहर निकलने की आवश्यकता नहीं होती है वैसे करके। तो दूसरा, ये एग्जाम क्यों कंडक्ट करवाया जाता है? भाई देखो, एक सेंसिटिव वर्क है ये, कोई ऐसा नहीं कि हवा में कुछ भी आप दे रहे हो। तो यहां अधिकारी अधिकारी को एक सूचना बेसिकली दी जा रही है मेरे बच्चा कि रिटर्न वगैरह, तो ये इट्स अ सेंसिटिव वर्क, तो इसलिए एक वेल क्वालिफाइड पर्सन होना बेहद जरूरी है। कम से कम ग्रेजुएट को होना बहुत जरूरी है। इसमें बहुत सारे एडवोकेट और वकील भी, मतलब एडवोकेट और सीए भी इसके अंदर जीएसटीपी का रजिस्ट्रेशन लेकर बैठे हुए हैं। तो अगर आप ग्रेजुएशन आपकी पूरी हो गई है तो जरूर जरूर इस काम को कीजिएगा और पैसे कमाना शुरू करो। मैंने ट्वेल्थ पास करते ही पैसे कमाना शुरू कर दिया था। अब मजबूरी थी या शौक था वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ मैंने काम करना शुरू कर दिया था ट्वेल्थ पास करते ही। और आप भी क्यों नहीं करते? कर सकते हो, चार पैसे कमा सकते हो, अपना खर्चा तो खुद निकाल सकते हो, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। करो यार करो, बहुत समय ही समय होता है, पता है ये प्रकृति हमें समय उतना ही ज्यादा दे देती है जितना कि हम ज्यादा काम करते हैं। आप नोटिस करके देखिएगा, अगर आप ये टारगेट लेके चल रहे हैं कि मुझे बोथ ग्रुप देना है, तो आपका दिमाग और ये प्रकृति आपके साथ जुड़ जाएगी और आपको उतना समय देगी कि आप बोथ ग्रुप की तैयारी कर पाएं। और अगर आप सोचते हैं मैं तो भाई साहब एक ही ग्रुप दूंगा, तो प्रकृति आपको उतना ही समय देगी और आपका दिमाग भी आपको उतना ही समय अलाउड करेगा जितना एक ग्रुप के लिए चाहिए होता है। अगर आप ये सोच के देखो ना मुझे तो सिर्फ एक ही पेपर देना है बस, मेरे तीन एग्जाम्पन है, एक ही पेपर देना है मुझे तो बस, अगर ऐसा है ना भाई, तो प्रकृति आपको सिर्फ उतना ही समय देगी, आपका दिमाग भी उतना ही टाइम अलाउड करेगा जितना कि एक पेपर पर डिवोट करने के लिए चाहिए होता है। आगे बात समझ में? तो इसलिए बड़ा सोचिए, बड़े-बड़े कदम उठाइएगा और आसानी से छोटे-छोटे कदमों से उन्हें पूरे करते चले जाइएगा। बड़े-बड़े टारगेट्स पर पहुंचिए और छोटे-छोटे कदमों से पूरा कीजिए। लाइफ में बहुत दूर तक मत देखिए, लाइफ में बस टॉर्च लेके चलते रहो, मस्त रहो। और अल्टीमेटली ध्यान रखना, हमारा आपका जन्म यहां, यहां टेंशन, डिप्रेशन या नरक भोगने के लिए नहीं हुआ है। अरे जीवन मिला है, जीवन कुछ प्रकृति के साथ रहकर हम इसका आनंद नहीं ले पाए, बिना बात टेंशन डिप्रेशन में जीवन गुजार दिया, तो यार सब व्यर्थ है। काम तो करना है, काम तो करना है, लेकिन, लेकिन मेरे बच्चा एक खुशी के साथ, एक एंजॉयमेंट के साथ, मतलब काम एक बोझ ना हो, एक बर्डन ना हो, उसको करने का मन करे अंदर से, वैसा अपने आप को ढालना है। और उसके लिए जरूरी है कि हमारी हेल्थ ठीक रहे, हमारा मन ठीक रहे, तो सब कुछ ठीक होता चला जाएगा। आप सारा काम भी करोगे और आप बेहद खुश भी रहोगे और वास्तविक जीवन को जियोगे। स्वर्ग और नरक इसी धरती पर है, यहीं की यहीं व्यक्ति भोग कर जाता है। अपने इर्द गिर्द नजर घुमाकर देख लीजिए, बहुत व्यक्ति ऐसे दिखाई देंगे जो वास्तव में नरक भोग रहे हैं और बहुत ऐसे मिलेंगे जो स्वर्ग भोग रहे हैं। मालिक देख लो, यहीं पर है, बाहर आसमानों में कुछ नहीं है, जो मुझे लगता है ऐसा। आगे बढ़ते हैं साहब। तो <clears throat> करो काम करो, जीएसटीपी का एग्जाम पास करो और चार पैसे भी कमाना शुरू करो, आपको भी मजा आएगा और हमें भी आएगा। तो इंपॉर्टेंस बता दी, <clears throat> एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता दिया, भारत का वासी हो, साउंड हो, सॉल्वेंट हो और अपराधी टाइप का व्यक्ति ना हो। क्वालिफिकेशन आपकी ये आ गई यहां पर आकर।
तो आपके लिए एग्जाम रजिस्ट्रेशन मैंने पूरा आपको इसी हिसाब से नोट्स तैयार करके दिए हैं ताकि आप इसमें अप्लाई करना चाहो तो कर सकते हो। आपके लिए जो मेन वेबसाइट है वो ये वाली है, यहां पर जाएंगे आप लोग और W W dot NACIN NACIN online registration form dot O R G यहां जाइएगा, यूजर आईडी पासवर्ड क्रिएट कीजिएगा और यहीं से आपको सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल हो जाएगी वैसे करके मालिक। तो ये था आपका जीएसटीपी का पूरा कॉन्सेप्ट कि कैसे करते हैं, और जीएसटीपी एक ऑथराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव बनके भी आपका आगे जा सकता है, ठीक है, यस सर। अब आती है बात यहां पर आपके क्यूआरएमपी स्कीम को लेकर, क्वार्टरली रिटर्न और <clears throat> मंथली पेमेंट। पहली बात तो ये, क्या ये क्यूआरएमपी की बात हम एक कंपोजिशन में फॉल करने वाले व्यक्ति के लिए कर रहे हैं? नहीं सर, उसका तो स्टेटमेंट वैसे भी क्वार्टरली ही जाता है, तो उससे क्या बात करनी भला, तो उसको तो यहां से आप <clears throat> हटा दीजिएगा। दूसरा, जो रेगुलर स्कीम के अंदर हैं तो उनके कौन से फॉर्म को क्वार्टरली करने की बात कर रहे हैं, वन को या थ्री बी को? वन को नहीं साहब, हम थ्री बी को, रेगुलर स्कीम के थ्री बी को हम लोग क्वार्टरली फाइल करवाने की बात यहां पे करके चल रहे हैं। टारगेट क्लियर है? Yes sir. क्या है ये क्यूआरएमपी? क्वार्टरली <clears throat> रिटर्न है, थ्री बी क्वार्टरली है, लेकिन जो पेमेंट है सरकार को मंथली चाहिए। कितनी चालू पड़ रही है सरकार ना? इनका ऑब्जेक्टिव यही था कि पैसा तो जैसे मिलता है मंथली मिलता ही रहे, लेकिन चलो हिसाब में दिक्कत हो रही है, चलो हिसाब देने के लिए आप क्वार्टरली आ जाइएगा वैसे करके। इसके लिए एलिजिबल कौन व्यक्ति होगा? तो देखिए, अब बड़े बड़े प्लेयर को तो नहीं बना सकते, तो कहते हैं जिसका कारोबार पांच करोड़ तक सीमित है। पोर्टल बताएगा आपका कारोबार कितना है, पिछले साल में पांच करोड़ तक अगर आपका सीमित है तो आप करंट फाइनेंशियल ईयर के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। ठीक, एलिजिबल हो गए। अब कब तक एलिजिबल बने रहेंगे? आप जब तक एलिजिबल बने रहोगे उस क्वार्टर में भी एलिजिबल रहोगे जिस क्वार्टर में आपका कारोबार करंट ईयर में पांच करोड़ को क्रॉस कर गया है। उस वो आपका लास्ट क्वार्टर होगा एलिजिबिलिटी के लिए, लास्ट क्वार्टर होगा एलिजिबिलिटी के लिए जिस क्वार्टर में आपका पांच करोड़ क्रॉस कर गया था। ठीक, तो वैसे करके और ध्यान दीजिएगा, आप अगर इस क्यूआरएमपी स्कीम में आ रहे हैं तो सरकार कहीं ना कहीं आपके ऊपर भरोसा जता रही है कि आप हिसाब क्वार्टरली दे सकते हैं। तो इसके लिए पहले हिसाब, अब ये विश्वास बनाए रखने के लिए जरूरी ये है कि आपकी जो इमीडिएट प्रोसीडिंग रिटर्न है वो आपकी फाइल्ड होनी चाहिए, और ओइडार जो वाला व्यक्ति है वो यहां पर नहीं होना चाहिए, उसके लिए ये क्वार्टरली का ऑप्शन हम नहीं दे रहे हैं वैसे करके। ठीक, अच्छा जी, ऑप्शन को कब एक्सरसाइज किया जा सकता है, तो इसके लिए बात करते हैं टू प्लस वन। जैसे मान के चलिए क्वार्टरली है ना, तो आप अप्रैल का महीना ये रहा और ये अपना अप्रैल, मई और जून, ठीक है। तो इस क्वार्टर के लिए लेना चाहते हैं तो दो महीने पहले और एक महीने आगे तक आप इसे ऑप्ट कर सकते हैं। तो एक महीने का मतलब ये हो गया कि एक महीना ये तो यहाँ तो ये आ गया। अगर इस क्वार्टर के लिए मुझे चाहिए तो क्वार्टर की शुरुआत यहाँ से यहाँ तक हो रही ना ये, तो यहाँ एक महीना आगे और दो महीना पीछे। दो महीना पीछे का मतलब क्या हो गया भाई साहब, यहाँ यहाँ ये कौन सी डेट आपकी पड़ रही होगी सर, फरवरी। सर फरवरी और मार्च और अप्रैल, तो आप एक फरवरी से लेकर एक फरवरी से लेकर अपने फरवरी मार्च अप्रैल थर्टीएथ अप्रैल तक आप अपने इसमें ऑप्ट कर सकते हैं। इस दौरान ये विंडो खुली रहेगी for the quarter April May June, कि आप इस क्वार्टर में क्या लेना चाहते हैं, इसका सिलेक्शन आप पोर्टल पे जाकर इस दौरान कर सकते हो। वैसे आपको प्रैक्टिकल लाइफ में याद रखने की आवश्यकता नहीं होती क्योंकि पोर्टल अकॉर्डिंगली डिजाइंड है। जब ये समय चल रहा होगा तो यहाँ के ऑप्शन की विंडो एक्टिवेटेड होगी, आप इसे सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आप इस रेंज में नहीं हो, अगर आपको यहां के लिए लेना है और आप फरवरी से पहले हो तो ये विंडो एक्टिवेट ही नहीं होगी, और अगर यहां से समय ज्यादा बीत गया है, एक मई आ जा आ गया है, तो भी ये विंडो आपकी एक्टिवेट होगी नहीं। तो प्रैक्टिकल लाइफ में याद रखने की आवश्यकता नहीं है, स्मार्ट पोर्टल है। ओके सर, तो ये बता दिया साहब एक फरवरी से लेकर थर्टीएथ अप्रैल तक ऐसे करके। How to avail the option, देखिए करना कैसे होता है। तो मैं तो भाई आपको करके दिखाया भी था पोर्टल पर जाकर, हर बैच में दिखाया है, क्योंकि यार पोर्टल पर जाकर जब चीजों को देखते हैं ना तो सच में ना वाकई में मजा आता है और चीज समझ में आती कि ओ हो बेटा ये वाली बात, वरना चीजें बोर हो जाती हैं, समझ में आता है कि यार क्या हो रहा है। तो वहां पर आप जाइएगा पोर्टल पर मैनुअली जाकर, वहां सर्विसेज पे सेलेक्ट कीजिएगा, रिटर्न पे सेलेक्ट कीजिएगा, उसके अंदर ऑप्ट इन पर आना। जब ऑप्ट इन पर आओगे तो वहां पर जाकर ये पूरा का पूरा एक टेबल आपके सामने खुल जाएगी कि आप क्यूआरएमपी कौन से क्वार्टर के लिए क्यूआरएमपी में आना चाहते हो और कौन से के लिए नहीं आना चाहते हो, दोनों चीज वहां पर आपकी दे रखी होती है। तो आप सिर्फ एक टिक करना होता है, दैट्स इट. दूसरी बात कि यहां पर डिफॉल्ट सेटिंग क्या होगी, अगर मैं ये सब नहीं करता हूं, मैं बिल्कुल सोया पड़ा रहता हूं और पोर्टल पे जाके कुछ भी नहीं करता, तो पोर्टल मुझे क्या अलॉट करेगा। अब मुझे बताइएगा साहब कि अगर मेरा अगर मेरा यहां पर जो पहले एक बात को समझना पड़ेगा कि जो जीएसटीआर वन है, do you know कि ये भी क्वार्टरली फ्रीक्वेंसी पर जा सकता है। ऐसा नहीं कि क्यूआरएमपी की वजह से, क्यूआरएमपी स्कीम आने से पहले ही ये फंक्शनिंग थी। आप ऑफिस में गए होगे, आपने देखा होगा, मैंने आपको पोर्टल पर भी दिखा रखा है कि अगर आपका कारोबार डेढ़ करोड़ तक का है तो you have the option to file GSTR one on quarterly basis. तो अगर आप क्वार्टरली बेस पे दे सकते थे या फिर आप मंथली बेस पे दे सकते थे, ये प्रोविजन पहले से ही था, क्यूआरएमपी आने से पहले से ही था। तो अगर ऐसा है आपने जीएसटीआर वन को क्वार्टरली ऑलरेडी ऑप्ट कर रखा है तो it is not practically possible कि आप थ्री बी को मंथली ऑप्ट कर लो।
कि जीएसटीआर वन जो है, जो बेस फॉर्म है, वो तो क्वार्टरली जा रहा है, तो कोई थ्री बी मंथली जा सकता है? नहीं, पॉसिबल नहीं है। तो यहां बाय डिफॉल्ट सेटिंग में, डिफॉल्ट सेटिंग का मतलब होता है कि अगर आप कुछ भी ना करो तो पोर्टल आपको क्या अलाउ करे देगा, तो क्यूआरएमपी में आपको डाल देगा। लेकिन अगर आपका पहले से मंथली था तो, तो पोर्टल आपको जबरदस्ती क्यूआरएमपी नहीं दे सकता। या तो मजबूरी थी क्योंकि मंथली ये चीज जा ही नहीं सकती ऊपर वाले केस के अंदर। और अगर आपका यहां से यहां तक का कारोबार है तो ये मंथली ही जाएगा फिर आपका, और ये भी आपका क्यूआरएमपी में आपको जबरदस्ती नहीं दिया जा सकता है। जब भी कोई ऑप्शनल चीज लॉन्च की जाती है तो उसको आपने एक्सरसाइज करना होता है, बाय डिफॉल्ट जबरदस्ती वो आपको अलॉट नहीं की जा सकती है। पर यहां पर अब एक प्रॉब्लम ये निकल के आती है कि भाई पेमेंट कैसे करोगे, क्योंकि रिटर्न जो हिसाब बनेगा वो तो क्वार्टर के एंडिंग पर बनेगा, लेकिन सरकार कहती कि नहीं पेमेंट मंथली चाहिए। तो सरकार ने कहा कि एक बात बताइए, आपका जो <coughs> पिछला जो टैक्स पीरियड था for which you have paid the tax, वो क्वार्टर था या मंथली था? तो सरकार एक एक्चुअल बेसिस पर तो नहीं पता, एक्चुअल बेसिस पर तो क्वार्टर एंड होने के बाद ही पता लगेगा कि हमारी लायबिलिटी क्या बनती थी। लेकिन हमें जब हर महीने टैक्स चाहिए तो सरकार ने एक फिक्स्ड रेशियो निकाला। क्या, जैसे मान लीजिए अप्रैल मई जून की मैं बात करके चल रहा हूं, इसके लिए मुझे भरना है, तो उन्होंने कहा कि इससे पिछला जो क्वार्टर था जनवरी फरवरी और मार्च, वहां आपने जो भी कैश टैक्स भरा है, क्या है इधर, जो भी आपने कैश टैक्स भरा है तो उसको एक काम करो, उसका 35% अप्रैल में, 35% यहां 70 हो गया, और बैलेंस दे देना आप उसके लिए, मान लेना अप्रैल में जून के लिए बैलेंस। क्यों बैलेंस क्यों बोला, 30% क्यों नहीं बोला? क्योंकि लास्ट महीने के लिए तो हिसाब ऑलरेडी बन चुका होगा ना, मतलब बन जाएगा ना, जब पेमेंट करने की बात आएगी तो अप्रैल तो हिसाब में आ चुका होगा एक्चुअल बेसिस पर। तो जो प्रॉब्लम आनी है वो सिर्फ पहले दो महीनों में आनी है, तो यहां 35-35 की बात कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका पिछला टैक्स पीरियड एक मंथ रहा हो, मंथली पेमेंट सिस्टम में आप रहे थे, तो फिर वैसे वाले मामले के अंदर हम क्या कर सकते हैं साहब कि आ, जो भी हमने पिछले महीने में कैश टैक्स भरा है उतना ही अप्रैल में भरो, उतना ही मई में भरो, और जो बैलेंस बनता है पूरे क्वार्टर की कैलकुलेशन करने के बाद और ये दो महीने का एडजस्ट करने के बाद जो बैलेंस बचता है उसे आप अप्रैल मई जून के हिसाब से वहां पर भरकर चलेंगे वैसे करके। या अगर आपको ये फिक्स्ड मेथड पसंद नहीं आता है तो आपको ये अलाउ किया जाता है कि आप एक्चुअल बेसिस पर हर महीने अपना टैक्स कैलकुलेट कीजिए। मैंने कहा भाई साहब एक्चुअल बेसिस पे सब सब कुछ ही करना है तो एक फॉर्म ही भरने में क्या आफत आ रही है, हम वो भी भर देंगे। तो आप एक्चुअल बेसिस पे अपना टैक्स भर सकते हैं, लेकिन टैक्स आपको हर हाल में भरना ही पड़ेगा, वैसे करके बोल दिया जाता है। ठीक, आगे बोलते हैं, देखिए क्यूआरएमपी की डेट को थोड़ा करेक्शन कीजिएगा प्लीज, प्लीज इसे करेक्ट कीजिएगा थोड़ा सा। यहाँ पे रिटर्न जो ड्यू डेट बताई गई है, नॉर्मली जीएसटीआर थ्री बी की जो ड्यू डेट होती है वो अगले महीने की बीस तारीख होती है, लेकिन ये क्यूआरएमपी के अंदर नॉर्थ ईस्ट दिल्ली वगैरह में अगर आप हैं, नॉर्थ में हैं या ईस्टर्न स्टेट्स में हैं, ये 24 करना प्लीज इसे, तो 24 तारीख आपकी यहां पर आती है। और रेस्ट ऑफ द इंडिया के लिए, चाहे वो सेंट्रल इंडिया हो, साउथ हो या फिर अपना वैसे करके हो, तो उसके लिए यहां पर रखवाई गई है। अगले मतलब क्वार्टर एंड होने के बाद जो 22 तारीख आएगी वो यहां पे रखवाई गई है। और जो जीएसटीआर 1 की डेट है, जीएसटीआर 1 कह लो और आईएफएफ, तो नॉर्मली 11 तारीख है, लेकिन आईएफएफ के लिए 13 तारीख यहां पे क्यूआरएमपी स्कीम के अंदर रखवाई जाती है। क्रेडिट का चक्कर पड़ता है, हम अच्छे से जानते हैं, क्योंकि मेरी रिटर्न तो जा रही है क्वार्टरली फ्रीक्वेंसी पे जा रही है, लेकिन सामने वाले व्यक्ति रेसिपिएंट को तो जो क्रेडिट है मालिक वो मंथली फ्रीक्वेंसी पे चाहिए होता है। इसीलिए आईएफएफ सुविधा का लाभ लिया गया है कि आपकी जो बी टू बी सप्लाईज हैं, तो ये प्रॉब्लम बेसिकली अप्रैल और मई में आएगी, क्योंकि जून का तो सीन अपने क्वार्टर एंड होने के बाद में सेटल आउट हो ही जाएगा, फिर तो रिटर्न चली जाएगी, तो जून में प्रॉब्लम नहीं आने की, किसी तरह के प्रॉब्लम आनी है पहले दो महीनों के अंदर। तो आप अप्रैल और मई के लिए यहां पर भर सकते हैं साहब, अपना आईएफएफ सुविधा का लाभ ले सकते हैं। जो भी आपके इनवॉइसेस हैं आप हर महीने डाल दीजिएगा, so that your buyer can take the credit accordingly. दूसरा, और जो आपने यहां पर आईआईएफ सुविधा के तहत बी टू बी सप्लाईज को अप्रैल मई में दिखा दिया है, तो फिर फाइनली पूरे क्वार्टर का जब जीएसटीआर 1 भरोगे तो उसमें दोबारा से उस चीज को मत दिखाना। हालांकि वो नौबत भी नहीं आती, क्योंकि जो पहले भर चुके हो वो आपका ऑटो पॉपअप हो जाता है, फिर दोबारा भरने की उसमें आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो ये जो आईएफएफ सुविधा का लाभ ले रहे हो तो ये भी आपका फिक्स किया गया है, 50 लाख से ऊपर की इनवॉइसिंग पर मंथ के हिसाब से नहीं हो सकती, क्योंकि साल भर का लिया है 5 करोड़, तो महीने का मोटा मोटी 50 लाख की लिमिट दे दी है, तो 50 लाख के हिसाब से 6 करोड़ बन जाता है। कोई बात नहीं, अच्छा खासा अमाउंट दे दिया है कि आप आईएफएफ, आईएफएफ सुविधा के तहत 50 लाख के ऊपर की इनवॉइसिंग को ऐड नहीं कर सकते हो। अब बात करते हैं यहां पर इंटरेस्ट कैलकुलेशन की। देखिए, जब सरकार ने जितना कहकर मांगा, आए, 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 जब सरकार ने जितना कहकर मांगा हमने उतना दे दिया, तो क्या हमारे ऊपर ब्याज लगना चाहिए? नहीं लगना चाहिए। और जब जितना मांगा उतना नहीं दिया, तो जितना नहीं दिया उस पर बिलेटेड पीरियड का ब्याज लगा दिया जाएगा। ठीक बोले? यस। कैसे भला देखना जरा, समझने के लिए बात को एक छोटा सा इलस्ट्रेशन रख दिया है कि <clears throat> यहां पर आकर इंटरेस्ट कैलकुलेशन की हम लोग बात कर रहे हैं मेरे कबूतर, कि मान लीजिए यहां पर अप्रैल मई जून, सरकार ने कहा 35 लाओ, मैंने कहा लो। उन्होंने कहा मई में 35 लाओ, मैंने कहा लो। उन्होंने कहा बैलेंस 32 लाओ, मैंने कहा लो। क्या मुझे यहां पर कोई इंटरेस्ट लगेगा? नहीं, नहीं लगेगा। वेरी गुड, जो मांगा सो दिया, जो मांगा सो पाया है और खुशियों का दिन आया है। अब क्या हुआ मामा? मामा ये हुआ अब कि यहां पर जो आपका ये बना था 102, अब फाइनली ऐसे पता लगा, फाइनली ऐसे पता लगा कि जो टोटल टैक्स लायबिलिटी 102 बनती थी, 102 आपने पे कर दी, लेकिन उसका जो मंथली प्रपोर्शन था वो ये था।
इस महीने की, अब ये तो at the end of the quarter पता लगेगा ना बेटा, 102 बना है टोटल, तो हर महीने का ब्रेकअप क्या था पता लगा बेटा, यहां 36 इसका था, 37 इसका था, 30, 29 इसका था। तो क्या अब सरकार ये लांछन लगाएगी कि बेटा इस महीने की तेरी एक्चुअल लायबिलिटी 36 थी लेकिन तूने दिया 35 है? रैप्टा मार देंगे खींच के, हम बता रहे हैं, देखिए जब तक सुन रहे हैं सुन रहे हैं। ये क्या मतलब है सरकार? अरे तुमने कहा इतना दो मैंने दिया, अब क्वार्टर खत्म होने के बाद, पहले तो तुम्हें भी पता नहीं था, क्वार्टर खत्म होने के बाद अब ये 36 निकलता है कि भैया इसका वास्तव में जो ब्रेकअप था एक्चुअल बेस पे वो 36 था, और तुम मुझसे ये कैसे कह सकते हो कि भाई 35 दिया एक रुपये और ब्याज लाइए? ऐसा नहीं होगा, क्योंकि 36 था, ये तो यहां के पता लगा ना एट द एंड जाके, शुरू में थोड़ा ना पता था। आपने कहा ये दो मैंने ये दिया, आपने कहा ये दो मैंने ये दिया, आपने कहा ये दो मैंने ये दिया, बात खत्म। तो जो मांगा, जब मांगा, जितना मांगा उतना दिया है, कोई ब्याज की बात नहीं करी जाएगी। तो ये अल्टीमेटली फाइनल ब्रेकअप क्या रहा, ये चीज हमारे लिए इंटरेस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट नहीं रह जाती है। हमें सिर्फ इतना देखना है कि जब जितना मांगा उतना दिया, नो इंटरेस्ट। जब जितना मांगा उससे कम दिया तो कम अमाउंट पर इंटरेस्ट यहां पे लगवा दिया जाएगा। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। यहां पर आकर चैप्टर हुआ समाप्त। राधा रानी की कृपा आपके ऊपर सदा सदा यूं ही बनी रहे, इन्हीं कामनाओं के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं। मस्त रहिएगा, अच्छे से पढ़ाई कीजिएगा, लिख लिख कर देखिएगा, लिख लिख कर देखिएगा। आप सबसे बड़ी गलती यही करते हैं, पढ़ते बहुत हैं, लिखते नहीं हैं, रिहर्सल नहीं करते हैं। 10 मिनट 15 मिनट लिख कर जरा खुद से 10 मिनट बाद देखना कि तुमने लिखा क्या है, अपने आप बहुत कुछ समझ में मेरे बच्चा आ जाएगा। Thank you so much, bye है, टाटा है और लव यू भी है सभी के लिए, ठीक है। यस सर जी, ओके जी, बाय, टाटा। समझते हैं ई वे बिल। <clears throat> सबसे पहला प्रश्न ये उठता है कि भाई जो ई वे बिल है ये आखिरकार क्यों लाया गया। हालांकि ये पूरा डिस्कशन मैंने 6 हिस्सों में डिवाइड कर रखा है कि ई वे बिल क्यों बनाया जाता है, ई वे बिल किन परिस्थितियों में बनाया जाता है, ई वे बिल कौन बनाता है, कब बनाता है, ई वे बिल की लाइफ क्या होती है, गवर्नमेंट का चेकिंग मैकेनिज्म कैसा बनता है और कुछ मिसलेनियस बातें इसमें आपकी ऐड करी जानी है। तो 6 हेडिंग को हमें सम-, ठीक से समझ के चलना होगा, ठीक है। <clears throat> दूसरी एक और बात बता दूं, ये जो ई वे बिल है ना, इसका ऑब्जेक्टिव होता है कि जो भी रोड पर माल मूव कर रहा है उसको ट्रैक करना, ट्रेस करना कि exactly what's moving on. E way bill बनेगा या नहीं बनेगा, इसमें सप्लाई वर्ड का कोई रोल नहीं है। सप्लाई होती है तो हो सकता है उस सिचुएशन में ई वे बिल ना बनता हो, और ऐसा भी देखने को मिलेगा कि सप्लाई नहीं है फिर भी ई वे बिल बन रहा है। तो ये जो ई वे बिल का कॉन्सेप्ट है ये सप्लाई से कनेक्टेड नहीं है, it is connected with the word movement, और वो भी गुड्स का मूवमेंट। सर्विस सेक्टर में इसकी कोई किसी प्रकार की एप्लीकेबिलिटी नहीं आती है। तो सबसे पहला प्रश्न आता है कि आखिरकार ई वे बिल बनाया क्यों जाता है। ऑब्जेक्टिव बड़ा सरल सा है इसका कि भाई यहां पर जो फेक इनवॉइसिंग का धंधा लोग करते हैं उसको टू द एक्सटेंट कुछ हद तक कंट्रोल करने के लिए सरकार <clears throat> ई वे बिल का कॉन्सेप्ट अपना लेकर आई थी। कैसे लोग यहां पर घपलेबाजी करते हैं, तो यहां से स्टार्ट करते हैं। ये जो फेक सप्लायर है एक मिस्टर एक्स, ये फेक सप्लायर ऐसे होते हैं, इनका बिल पर्चे का काम होता है। ये प्रैक्टिकली कोई गुड्स सप्लाई नहीं कर रहे हैं, बस ऐसे ही बिल काट कर दे देते हैं, फर्जी बिल काट कर दे देते हैं। रेसिपिएंट ऐसे फर्जी बिल के आधार पर अपनी किताबों में आईटीसी बुक कर लेता है। मान लीजिए एक करोड़ का बिल था, बारह परसेंट का जीएसटी लग गया था, एक सौ बारह लाख का यहां पर ये बिल काट कर दे दिया, जिसके आधार पर रेसिपिएंट ने गलत तरीके से अनड्यू क्रेडिट यहां पर बारह लाख रुपए का अपनी किताबों में बुक कर लिया। तो सीधा सीधा फायदा हो गया बारह लाख रुपए का। तो मान के चलिए अगर इस बंदे की आउटपुट जीएसटी लायबिलिटी रेसिपिएंट की तीस लाख की बनती थी, तो बारह लाख का इसने जो फेक आईटीसी था वो इस्तेमाल कर लिया और अपनी लायबिलिटी को बारह लाख रुपए से कम कर लिया। जहां पर तीस लाख देने थे अब वहां पर यह बंदा सिर्फ अट्ठारह लाख ही देगा। इतना ही नहीं, इस बंदे को जीएसटी में तो इवेजन कर गया बारह लाख रुपए का, इसके साथ साथ ये अपना इनकम टैक्स के अंदर भी इवेजन कर जाएगा। कैसे करके भला? इस फेक इनवॉइस के आधार पर वो व्यक्ति अपनी किताबों में खर्चा क्लेम करेगा। एक करोड़ का खर्चा अपनी किताबों में क्लेम कर लिया तो income tax point of view से इस बंदे का जो प्रॉफिट है वो एक करोड़ से कम हो जाएगा। और अगर मान लीजिए इनकम टैक्स में फ्लैट रेट पकड़ लूं पच्चीस परसेंट का, तो पच्चीस परसेंट निकालें अगर एक करोड़ का तो पच्चीस लाख रुपए का इनकम टैक्स ये सेव कर जाएगा, इवेड कर जाएगा। तो कुल मिलाकर पच्चीस लाख और बारह लाख डीटी आईडीटी दोनों मिलाकर इस बंदे ने भाई साहब सैंतीस लाख रुपए का चूना सरकार को अल्टीमेटली लगा दिया। सर ये जो जिसने इनवॉइस इश्यू किया था फेक वाला, इसे कुछ नहीं मिलेगा? मिलेगा ना इसे भी। ये क्या करता है <clears throat> कि यहां पर पांच सात आठ लाख रुपए जो भी है इस बिल के अंदर, जैसे मान लीजिए बारह परसेंट का जीएसटी था तो चलो सात लाख इसको पकड़ा दिए, तो सात लाख कच्चे में इसको पकड़ा दिए, तो कुल सरकार को चूना लगाया सैंतीस लाख रुपए का, जिसमें से सात लाख सप्लायर को पकड़ा दिए और नेट तीस लाख का जो गेन था, जो इवेजन था, वो यहां पर अल्टीमेटली रेसिपिएंट कर जाता है। तो अल्टीमेटली दोनों ने मिल बांट कर खा लिया और सरकार को यहां पर दिक्कत हो जाती है। तो सरकार ये देखना चाहती थी कि यार ये लोग बोगस बिल का खेल यहां पर खेल रहे हैं और हमें नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो इसके लिए वाकई में गुड्स का मूवमेंट हुआ या नहीं हुआ, इस बात पर हमारा कुछ हद तक कंट्रोल होना चाहिए। अब मन में आपकी क्वेरी आ रही होगी, सर जब ये व्यक्ति यहां 12 लाख रुपए का अपना बिल इश्यू कर रहा है तो क्या इसकी आउटपुट जीएसटी लायबिलिटी नहीं बनेगी? इसको आउटपुट जीएसटी भरना नहीं पड़ेगा बाबू मेरे, इसकी आउटपुट जीएसटी लायबिलिटी बनेगी, लेकिन इसके पीछे एक बड़ा फेक सप्लायर बैठा हुआ होता है। इसके पीछे एक बड़ा फेक सप्लायर बैठा होता है जहां से ये फेक इनवॉइस पीछे से लेता है और इसके पास अच्छा खासा ये आईटीसी यहां पर इन्वॉल्व होता है, जिससे ये सिर्फ सेट ऑफ करता है, कैश में इसकी कोई लायबिलिटी नहीं बनती है। अब आप इसके पास में आ जाओगे सर, जब ये यहां इसको बिल देगा तो इसकी आउटपुट लायबिलिटी नहीं बनेगी, ये अपने पीछे फेक सप्लायर ऐसे करके बैठा होता है। तो इस तरह से फेक सप्लायर की एक लंबी चौड़ी लाइन पीछे तक लगी हुई होती है और कभी-कभी ये लाइन खुल भी जाती है, 50-50 कंपनीज, 50-50 फर्म इकट्ठी पकड़ में आती हैं। Is it okay? Yes sir. तो ये इस प्रकार से गोरख धंधा यहां पर चलता रहता है। तो सरकार गुड्स के मूवमेंट को चेक करने के लिए यहां पर बेसिकली ई वे बिल का कॉन्सेप्ट लेकर आई है कि भाई कुछ हद तक हमें पता लगे कि मूवमेंट हो भी रहा है या नहीं हो रहा है। पहले बताइए यहां तक की बात पकड़ में आई या नहीं आई कि आखिरकार ई वे बिल बनाया क्यों जाता है? बताइए मालिक। हाँ बोलो, हाँ फटाफट से हाँ जवाब दीजिएगा। तो गुड्स के मूवमेंट को चेक करने के लिए ही ई वे बिल का कॉन्सेप्ट लेकर आते हैं। अब जो ई वे बिल होता है वो दिखता कैसा है, हालांकि मैंने ई वे बिल के ऊपर पूरा प्रैक्टिकल वीडियो बनाया है, आप चाहें तो सर्च कर सकते हैं। एक घंटे का पूरा पोर्टल पर जाकर मैंने बता रखा है कि कैसे बनता है, कैसे कैंसिल होता है, कैसे अगर गाड़ी चेंज करनी हो बीच में तो किस तरह से अमेंडमेंट करते हैं, पूरा बना के दिखा रखा है। एक घंटे का पूरा वीडियो है, अगर आपके पास समय है तो आप उसे देख सकते हैं फास्ट फॉरवर्ड पर। बनने के बाद ई वे बिल कुछ ऐसा दिखाई देता है। इसके अंदर क्या क्या होगा जी, बनने के बाद ई वे बिल का अपना एक ये कोड होता है, यहां पर एक सीरियल नंबर इसका यहां पर दे दिया जाता है हमें। जिस दिन जनरेट किया है वो डेट यहां पर होती है, वैसे करके किसने जनरेट किया है उसका भी रजिस्ट्रेशन नंबर आपका यहां पर आ जाता है। माल रोड के थ्रू जा रहा है, दूरी कितनी है वो भी यहां पर आ जाती है। <clears throat> सप्लाई का टाइप क्या था, आ, कौन से इनवॉइस के अगेंस्ट आपका ये ई वे बिल बनाया गया है, एड्रेस डिटेल आ जाती है, सप्लायर कौन है, रेसिपिएंट कौन है, फिर यहां गुड्स की डिटेल आ जाती है, गुड्स का कोड क्या था, गुड्स प्रोडक्ट का नाम क्या है, क्वांटिटी कितनी थी, आ, कितने वैल्यू का बनता था, यानी कि सेंडर की डिटेल, रेसिपिएंट की डिटेल, गुड्स की डिटेल, ये सारी डिटेल यहां पर आती है। और ये तमाम डिटेल आती है पार्ट ए के अंदर। ई वे बिल दो हिस्सों में बटा हुआ होता है, एक पार्ट ए है और एक पार्ट बी होता है। तो यहां तक आपका पार्ट ए कंप्लीट हो जाता है। पार्ट बी के अंदर जो होता है मालिक, <clears throat> उसमें ट्रांसपोर्टर की डिटेल होती है। पार्ट बी के अंदर ट्रांसपोर्टर की डिटेल होती है सिर्फ और सिर्फ, जिसमें ट्रांसपोर्टर का एक अपना एनरोलमेंट कराना पड़ता है, उसकी आईडी यहां पर आ जाएगी, उसमें फिर डॉक्यूमेंट नेम वगैरह भी आ जाएगा, व्हीकल की पूरी डिटेल्स यहां पर आती है, उसका नंबर क्या है, किस तरह से है, कौन मालिक है, जो भी उसकी पूरी डिटेल यहां पर आपकी अवेलेबल करवा दी जाती है। तो दो हिस्सों में है, पार्ट ए और पार्ट बी, ऐसे करके।
अब सवाल ये उठता है कि आखिरकार ये ई वे बिल को बनाने का अधिकार किसको दिया जाता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं यहां पर कि बेसिकली एक तो सप्लायर होता है, एक रेसिपिएंट होता है, एक ट्रांसपोर्टर होता है, तीन बंदे होते हैं, तीनों में से कोई सा व्यक्ति भी ई वे बिल अपना यहां पर बना सकता है। सप्लायर बना सकता है, ट्रांसपोर्टर बना सकता है, रेसिपिएंट बना सकता है, कोई भी बना सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि पार्ट ए भर दिया सप्लायर ने, पार्ट ए भर दिया सप्लायर ने और सबमिट कर दिया, इतने पर ही उसका ई वे बिल नंबर जनरेट हो जाता है। वो ई वे बिल नंबर पकड़ा देता है ट्रांसपोर्टर को और ट्रांसपोर्टर अपनी खुद की डिटेल सेल्फ वहां पर भर सकता है। तो यानी कि दो व्यक्ति मिलकर भी एक ई वे बिल अपना बना सकते हैं। तो भैया इसमें बनाने की कोई दिक्कत नहीं है, कोई सी भी पार्टी यहां पर ई वे बिल बना सकती है। Is it okay? हाँ सर जी हाँ। फेक बिल का मतलब क्या होता है? फेक बिल का मतलब बोगस, झूठा बिल। जैसे बिल पर चले ना कि मान लीजिए जैसे मैंने लाइक किताबों का बिल ले लिया पीछे से, तो एक्चुअल में तो किताबें आई नहीं लेकिन बिल मैंने उसका ले लिया, तो ये फेक बिल होते हैं, झूठे बिल, राइट, ऐसे करके। जी मालिक। उसके बाद में आगे बढ़ते हैं प्रभु जी, तो यहां से आपका ये इनवॉइस काट दिया जाता है, ई वे बिल इनवॉइस के साथ में ही बनाकर दिया जाएगा। तो बताते हैं कि जैसे ही गुड्स का मूवमेंट होता है तो मूवमेंट के वक्त ई वे बिल उसके पास में होना चाहिए, क्योंकि रास्ते में जब अधिकारी मिलते हैं, चेक करते हैं, तो वहां ट्रांसपोर्टर के पास ई वे बिल अपना होना चाहिए, अदरवाइज दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो पार्ट ए के अंदर सप्लायर की डिटेल, रेसिपिएंट की डिटेल, गुड्स की डिटेल, ये सारी आ गई। पार्ट बी के अंदर जो ट्रांसपोर्टर है उसकी डिटेल यहां पर अपनी आ जाती है, ऐसे करके बताया जाता है। दूसरी एक और बात, ये जो ई वे बिल होता है ये एक नेशनल लेवल का डॉक्यूमेंट होता है। अर्थात अगर आपका यूपी में कारोबार है और हरियाणा आपका गुड्स जा रहा है, मैं तो कह रहा हूं दस स्टेट में आपका गुड्स घूम रहा है, आपका एक ही ई वे बिल काम करके चलेगा। ऐसा नहीं कि स्टेट वाइज ई वे बिल तैयार किया जाता है, तो it's a national document और सभी स्टेट एंड यूनियन टेरिटरी के अंदर आपका ये वैलिड रहता है। Is it okay बाबू? हाँ हाँ बोलते रहा करो फटाफट से, ठीक है ना जी। उसके बाद फिर क्या होगा कि जो ई वे बिल बन गया है, बारह डिजिट का इसका अपना कोड होता है, रास्ते में चेक किया जाता है और अधिकारी चेक करने के बाद उसे देखते हैं कि सब कुछ ठीक ठाक है तो ओके है कि ई वे बिल में जो इंफॉर्मेशन आपने सरकार को बताई है क्या वैसा ही गुड्स एक्चुअल में मूव कर भी रहा है या नहीं कर रहा है। अब जो ई वे बिल होता है, एक होता है आपका नॉर्मल ई वे बिल और एक होता है आपका बल्क ई वे बिल। जो नॉर्मल ई वे बिल आपका होगा वो जैसे मान लीजिए कोई एक असेंबल्ड प्रोडक्ट है, एक कंप्लीट मशीनरी जा रही है, तो वहां पर आपका नॉर्मल ई वे बिल बना दिया जाता है। लेकिन जब जब आपका गुड्स पार्ट्स में डिस्पैच किया जाता है, जैसे मान लीजिए सीलिंग फैन है, पंखा है, तो एक लॉट में तो मोटर सारी चली गई, एक लॉट में आपके जो उसके ब्लेड्स हैं वो जा रहे हैं और अगले लॉट में जा रहे हैं उसके रेगुलेटर। तो जब पार्ट्स में सामान जाता है तो उसके लिए बना देते हैं बल्क ई वे बिल बना दिया जाता है, जो यहां पर बताया जा रहा है मालिक, ठीक है जी। उसके बाद आप ऐसा भी कर सकते हैं, जरा देखकर बताइए सिचुएशन यहां पर क्या रहेगी। एक बंदा ये दिल्ली से है और दिल्ली से सामान जा रहा है, ट्रक चला दिल्ली से, लेकिन इसको अलग-अलग रेसिपिएंट का माल उतारना है। एक ही ट्रक में तीन अलग अलग लोगों का माल भरा हुआ है। कुछ मेरठ का भी एक रेसिपिएंट था, उसको भी गुड्स देना है, एक सहारनपुर का था उसको भी देना, और एक जम्मू का था उसको भी देना है। तो इस सिचुएशन में आपके ई वे बिल कितने बनेंगे? सर ई वे बिल का रिकॉर्ड रेसिपिएंट को भी रखना होता है क्योंकि उसने परचेज कर रखी है। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर तीन अलग अलग पार्टी है तो तीनों के लिए अलग अलग ई वे बिल यहां पर तैयार करवाया जाएगा। तो तीन ई वे बिल तो आपके बनेंगे ही बनेंगे, लेकिन यहां पर आप चाहो तो ऑप्शनली और एडिशनली तीनों ई वे बिल को कंसोलिडेट करके एक सिंगल ई वे बिल भी बनाया जा सकता है। यानी ये तीन तो बनेंगे ही बनेंगे, लेकिन सुविधा की दृष्टि से इन तीनों ई वे बिल को कंसोलिडेट करके एक ई वे बिल बनाया जा सकता है। वो सारा कुछ मैंने कैसे बनाया जाता है सारी चीजें पोर्टल पे जाके मैंने आपको सिखा रखी है। अगर प्रैक्टिकली देखना है कैसे बनता है तो वो आप वीडियो देख सकते हैं, जहां पर प्रैक्टिकली सारी चीजें मैंने आपको समझा रखी हैं। तो तीन अलग अलग पार्टी है तो ऑब्वियस सी बात है यार, तीनों के अलग अलग ई वे बिल बनाए जाएंगे। और चाहो तो मर्जी है, कोई मैंडेटरी नहीं है, चाहो तो तीनों को कंसोलिडेट करके एडिशनली ये तो बनेंगे ही बनेंगे, इसके अतिरिक्त आप चाहो सुविधा की दृष्टि से कि रास्ते में जब अधिकारी दिखेगा तो तीनों बिल का ईवे बिल का डेटा एक ईवे बिल के अंदर कंसोलिडेट किया जा सकता है और वो आगे दिया जा सकता है अधिकारी को चेक करने के लिए, राइट? Yes sir. उसके बाद में आगे अगला जो हेडिंग आता है वो ये आता है कि भाई किन परिस्थितियों के अंदर आपका ई वे बिल तैयार किया जाता है। तो पहली बात तो यह है कि यहां पर गुड्स का ना मूवमेंट होना चाहिए। अगर मूवमेंट नहीं है तो ऐसी की तैसी ई वे बिल का ख्वाब भी दिमाग में मत लेकर आइएगा। दूसरी बात यह कि जो कंसाइनमेंट आपका जा रहा है उसकी जो वैल्यू है, उसकी जो वैल्यू है, कौन सी वैल्यू? इनवॉइस वैल्यू। उसकी जो इनवॉइस वैल्यू है अगर वो पचास हजार से ज्यादा है तो ही ई वे बिल मैंडेटरी होता है, अदरवाइज नहीं होता। ये इनवॉइस वैल्यू का क्या चक्कर है? मान लीजिए वैल्यू आपकी सौ रुपए की है, यहां पर इस पे जीएसटी लग जाता है आपका बारह रुपए का, टोटल वैल्यू होती है एक सौ बारह रुपए की। तो जो सौ होता है इसे बोलते हैं असेसेबल वैल्यू, और जो बारह होता है ये आपका जीएसटी हो जाता है, अच्छे से जानते हैं। एक सौ बारह वाली जो वैल्यू है इसे बोलते हैं इनवॉइस वैल्यू के नाम से मालिक इसको जाना जाता है। This is the invoice value एक सौ बारह रुपए। तो जो पचास हजार की लिमिट चेक करी जाएगी वो आपकी इनवॉइस वैल्यू होती है basically, right? Yes sir, invoice value आपकी वो होती है मेरे बच्चा। तो यानी जीएसटी को जोड़ने के बाद पचास हजार से ज्यादा की वैल्यू है तो ही ई वे बिल की आपको आवश्यकता पड़ेगी, अदरवाइज नहीं पड़ेगी। तो मूवमेंट इसका डिसाइडिंग फैक्टर यहां पर होता है। अब एक छोटे छोटे क्वेश्चन पूछ रहा हूं, जवाब दीजिएगा। मान लीजिए <clears throat> एक पर्टिकुलर केस के अंदर एक गुड्स का मूवमेंट भी है और वो मूवमेंट सप्लाई की परिभाषा को भी क्वालिफाई करके चलता है, तो यहां पर आपका ई वे बिल बनेगा या नहीं बनेगा? मैं मान के चल रहा हूं कि जो वैल्यू है वो पचास हजार से ऊपर की है, ई वे बिल बनेगा या नहीं बनेगा? यस सर, क्योंकि मेरा क्रूशियल फैक्टर मूवमेंट है, मूवमेंट हो रहा है, इसलिए यहां पर ई वे बिल आपका बना दिया जाएगा। दूसरी घटना, कि एक अगले क्वेश्चन के अंदर देखा जाए तो सप्लाई तो है लेकिन गुड्स का मूवमेंट नहीं हो रहा है। सप्लाई तो है, अब ऐसे कैसे हो सकता है कि सप्लाई तो पर मूवमेंट नहीं है? सेल एंड लीज बैक, अगर मैं अपनी कोई प्रॉपर्टी सेल कर देता हूं और हाथ क्या तो उसे लीज बैक कर लेता हूं, सेल भी कर दिया लीज बैक भी कर दिया, दो ट्रांजैक्शन इकट्ठी यहां पर हो जाती हैं, तो मेरा गुड्स अपनी जगह पर रहेगा, टस से मस नहीं होगा, इसका कोई किसी प्रकार का मूवमेंट नहीं होगा। तो सप्लाई तो बन जाती है लेकिन मूवमेंट नहीं हुआ, तो ऐसे हालात के अंदर बताइए ई वे बिल बनेगा या नहीं बनेगा? नहीं सर, क्योंकि ई वे बिल कनेक्टेड है आपके मूवमेंट वर्ड से, ना कि सप्लाई वर्ड से। उसके बाद में आगे बात करते हैं, जब हम जॉब वर्कर को ट्रांसफर करते हैं कोई किसी प्रकार का माल, तो क्या वो आपका सप्लाई में आता है? जी नहीं। जॉब वर्कर को जो ट्रांसफर किया वो सप्लाई नहीं है, वहां से लौट के आता है वो भी आपका सप्लाई नहीं होता है। बट मूवमेंट तो हुआ ना गुड्स का, हाँ मूवमेंट तो होता है लेकिन सप्लाई नहीं है, तो इसके बावजूद भी यहां पर ई वे बिल बनाया जाएगा। कहने का मतलब यह कि यहां पर जो डिसाइडिंग फैक्टर होगा वो आपका मूवमेंट होगा, ना कि सप्लाई का होगा। यस सर, <clears throat> डाल दूंगा शुभ्रा, आ, कल मैं डाल दूंगा जो क्वेश्चन आंसर है, ठीक है जी। ऐसे करके हमारी यहां पर बात हो जाती है। लेकिन नॉर्मली पचास हजार की लिमिट काम करती है, लेकिन दो इसके एक्सेप्शंस हैं। कभी कभी जो बंधे बंधाए नियम होते हैं उनको हमें तोड़ना पड़ता है। दो एक्सेप्शन हैं, कौन को बताएगा बच्चा? दो एक्सेप्शन हैं जहां पर अगर आप इंटर स्टेट मूवमेंट करा रहे हो तो भले ही वैल्यू पचास हजार से कम ही क्यों ना हो, उसके बावजूद भी ई वे बिल आपका बनाया जाता है। कौन बच्चा बताएगा सबसे पहले? अगर inter state supply, inter inter state supply हो रही है, भले ही वैल्यू कम हो, लेकिन दो सिचुएशंस के अंदर आपका ई वे बिल मैंडेटरीली बनाया जाएगा। एक आता है ट्रांसफर टू जॉब वर्कर। अगर आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट को माल सप्लाई कर रहे हो और वो आपका क्या है मालिक, मैं आपको बता दूं, इंटरस्टेट मूवमेंट हो रहा है, तो भले ही वैल्यू चालीस लाख हजार की ही क्यों ना हो, उसके बावजूद भी आपका ई वे बिल बनाना मैंडेटरी हो जाता है। और दूसरा आता है इसमें हैंडीक्राफ्ट। अगर आप हैंडीक्राफ्ट में डील करके चल रहे हैं तो भले ही वैल्यू इंटरस्टेट, छत्तीसगढ़ से दिल्ली आता है हैंडीक्राफ्ट का सामान, तो भले ही वैल्यू पचास हजार से कम की क्यों ना हो, उसके बावजूद भी यहां पर आपका ई वे बिल बनाना मैंडेटरी हो जाता है। ध्यान रखिएगा, एग्जाम में आने योग्य क्वेश्चन है ये कि मैंडेटरी ई वे बिल कहां बनाया जाएगा, भले ही वैल्यू पचास हजार से कम की क्यों ना हो। अब बात करते हैं यहां पर आकर कि पचास हजार की कैलकुलेशन हम कैसे करके चलते हैं। तो जो भी आपकी टोटल इनवॉइस वैल्यू यहां पर लेकर चलेंगे हम, और उसमें से आप एग्जेम्प्टेड सप्लाई माइनस कर दीजिए। हैं, हाँ, एग्जेम्प्टेड सप्लाई अगर कोई है तो उसे माइनस कर दीजिए, और उसके बाद देखो वैल्यू आपकी किस तरह से है। या इस बात को दूसरे शब्दों में आपको मैं बोल के चलूं कि मान लीजिए एक सप्लाई आपकी टैक्सेबल कर रहे हो आप अपने इनवॉइस के तहत, तीस हजार की टैक्सेबल सप्लाई है, एक एग्जेम्प्टेड सप्लाई है चालीस हजार रुपए की है, और जो जीएसटी है वो ऑब्वियस सी बात है आपकी टैक्सेबल वाली सप्लाई के ऊपर आएगा, तो 18% से आपका 5400 आ जाता है। टोटल वैल्यू जो है आपके सामान की 75.4 थाउजेंड यहां पर आकर बन जाती है। मुझे बताइए, आप ई वे बिल के लिए 50,000 की लिमिट चेक करते हैं तो उसके लिए इस वाले केस में ई वे बिल बनेगा या नहीं बनेगा? मालिक जो प्रोडक्ट एग्जेम्प्टेड है जिस पर जीएसटी ही ना लगना, आप ई वे बिल का जो कॉन्सेप्ट है वो किस लिए लेकर आए? ताकि जीएसटी की चोरी ना हो। और अगर कोई एग्जेम्प्टेड गुड्स पर जिस पर जीएसटी लगता ही नहीं है तो ऐसी की तैसी भला हम उससे क्या मतलब है? तो यहां पर आप जो एग्जेम्प्टेड है इसे यहां से एक्सक्लूड कर दीजिए, बाकी जो आपकी टैक्सेबल वैल्यू है और जो जीएसटी इसको जोड़कर देख लो तो ये बनेगा आपका 35.4 बनेगा। इसका मतलब 50,000 से नीचे की वैल्यू है। इस केस में आपका ई वे बिल बनाने की आवश्यकता नहीं है। पहले बताइए यहां तक बात पकड़ में आई या नहीं आई, हाँ या ना मेरे बच्चा? <clears throat> तो यहां पर आपका ई वे बिल बनाना बिल्कुल भी जरूरी नहीं होगा। तो याद रखेंगे मूवमेंट होना बेहद जरूरी है, और दूसरा इनवॉइस वैल्यू यानी टैक्सेबल सप्लाई और उसके ऊपर का जो जीएसटी है ये जोड़ने के बाद 50,000 से ऊपर बनता है तो ही बात होगी। लेकिन दो एक्सेप्शन है कि वैल्यू भले ही 50,000 से कम की क्यों ना हो, फिर भी ई वे बिल बनेगा। और वो दो केस हैं इंटरस्टेट सप्लाई के, एक जॉब वर्कर को ट्रांसफर और दूसरा हैंडीक्राफ्ट गुड्स का ट्रांसफर। ये आपके यहां पर ई वे बिल बनाया जाता है। Is it okay? Yes sir, कोनो दिक्कत वाली बात नहीं है। अब आती है ई वे बिल एग्जेम्प्टेड, मतलब ई वे बिल आपको बनाने की जरूरत नहीं है, चाहे कुछ भी हो जाए, what ever may happen. कुछ सिचुएशंस आपको यहां पर दी गई हैं, जरा इमेज पहचान के बताइए इमेज किस किस की है। सर ये तो बेसिकली कैश वैन है जो कैश करेंसी को लेकर जाती है, एटीएम वगैरह में डालने के लिए एक बैंक से दूसरे बैंक में लेकर जाती है। तो जो करेंसी होती है, जो मनी है, वो भी तो बेसिकली आपका देखा जाए तो एक तरह भाई माना कि जीएसटी के पॉइंट ऑफ व्यू से जो मनी होती है, जो करेंसी है आपकी, वो गुड्स या सर्विस में नहीं आती, लेकिन अदरवाइज एंगल से, ई वे बिल के एंगल से देखा जाए तो गुड्स की कैटेगरी में तो आती है, लेकिन फिर भी स्पेशली मना कर दिया, इसके लिए ई वे बिल बनाने की जरूरत नहीं है। पहले से सरकार को यह बताने की जरूरत नहीं है कि कितना कैश 10 करोड़ 20 करोड़ कितना जा रहा है, कितना मूवमेंट हो रहा है। अगला है जो पोस्ट के पार्सल्स होते हैं उनके लिए भी ई वे बिल बनाना जरूरी नहीं होता है। अगला है जो गैस, एलपीजी जो गैस होती है, घरेलू गैस होती है, उसके लिए भी ई वे बिल बनाना जरूरी नहीं है। अगला है जो नॉन मोटराइज्ड व्हीकल होते हैं, जिसमें मोटर नहीं होती, जिसमें धुआं नहीं निकलता है, वहां पर भी ई वे बिल बनाना आपके लिए बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। जैसे तांगा वगैरह हो गया, बैलगाड़ी वगैरह हो गई, इनके लिए भी ई वे बिल बनाना जरूरी नहीं है। यह धर्म कांटे तक जहां पर गाड़ियों का वेट होता है, अंग्रेजी में बोलते हैं वेटमेंट स्टेशन। अगर आपकी गाड़ी वेटमेंट स्टेशन तक जा रही है और जो दूरी है वो 20 किलोमीटर तक है, I repeat, गाड़ी आपकी तुलने के लिए जा रही है, वेट के लिए जा रही है, धर्म कांटे पर जा रही है, वेटमेंट स्टेशन पर जा रही है और दूरी 20 किलोमीटर तक की है, तो वहां भी आपको ई वे बिल बनाने की आवश्यकता नहीं होती है। वैसी कुछ बातें आपकी लिखी हुई हैं। क्या क्या लिखा है भाई? गुड्स अगर एग्जेम्प्टेड है, जीएसटी लगता ही नहीं, तो ऐसी की तैसी, जैसे इंडियन फ्लैग हो गए, है ना, कुछ पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स वगैरह हो गए, तो इन पे ये एग्जेम्प्टेड होते हैं बेसिकली, इन पर जीएसटी लगता ही नहीं है, तो यहां पर कोई किसी प्रकार का ई वे बिल नहीं बनाया जाएगा।
ओके <clears throat> एंड, uh, उसके बाद में अगर आपका नॉन टैक्सेबल गुड्स हो गया, नेगेटिव लिस्टेड आइटम आपके हो गए, करेंसी हो गया, पोस्टमैन हो गया, जेम्स ज्वेलरी सेक्टर हो गया। अब ज्वेलर्स लोग होते हैं, इतना सा सोना ही पचास हजार से ऊपर का हो जाता तो क्या वहां पर ई वे बिल बनेगा? The answer is no. LPG kerosene हो गया, खाली कंटेनर हो गए, जैसे मान लीजिए आपके घर में घरेलू गैस आती है और खाली सिलेंडर वापस लौट के जाता है, तो खाली सिलेंडर के लिए आपको बनाने की जरूरत नहीं है। जब भरा सिलेंडर आएगा तब भी ई वे बिल ना बनेगा, जब खाली सिलेंडर वापस लौट के जाएगा तब भी ई वे बिल नहीं बनाया जाएगा। Non motorised vehicle like this, यहां पर भी ई वे बिल की जरूरत नहीं है। डिफेंस का कोई अगर मामला है, गोला बारूद तोप वगैरह ये सब मूव हो रहे हैं, तो यहां पर भी ई वे बिल बनाने की आवश्यकता नहीं है। खाली कंटेनर कोई ई वे बिल की आवश्यकता नहीं है। और वेटमेंट स्टेशन तक आपकी गाड़ी जा रही है और वो भी 20 किलोमीटर तक की दूरी है, तो वहां पर भी ई वे बिल बनाने की आवश्यकता आपको नहीं होती है। ऐसे करके यहां पर बोल दिया जाता है मालिक। ठीक है जी। <clears throat> सर ई रिक्शा एग्जेम्प्ट है क्या? नॉन मोटराइज्ड, मोटराइज्ड मतलब ई रिक्शा में मोटर तो होती है ना मालिक, नॉन मोटराइज्ड मतलब बिना मोटर वाला, जैसे इसमें कौन सी मोटर लग रही है बताओ, तो जो मोटराइज्ड व्हीकल है उनके लिए तो हो जाएगा, लेकिन जो नॉन मोटराइज्ड है उनके लिए आवश्यक नहीं होता है। एक छोटा सा प्रश्न पूछता हूं, मान लीजिए जैसे कि अभी मैंने बोला कि जब इंडेन से या भारत गैस से आपके घर पर भरा हुआ सिलेंडर आता है गैस का, तो प्रैक्टिकली क्या आ रहा है, सिलेंडर या गैस? अल्टीमेटली तो गैस आ रही है ना, क्या उसके ऊपर जीएसटी, सॉरी उसके ऊपर ई वे बिल की बात होगी? नो। खाली सिलेंडर लौट के जाएगा तब भी ई वे बिल की बात नहीं होगी। लेकिन ये जो सिलेंडर है, जो सिलेंडर है लोहे का, जिस फैक्ट्री में ये बनता है, तो फैक्ट्री से बनकर जब इंडेन के पास आता है, सिलेंडर की गैस की बात नहीं कर रहा, गैस के सिलेंडर की बात कर रहा हूं, सिलेंडर जब बन के आएगा इंडेन के पास में कि ठीक है भाई आप इसमें गैस भर के आगे सप्लाई करो, तो उस मूवमेंट पर ई वे बिल चाहिएगा या नहीं चाहिएगा? यस सर। तो यहां पर कह रहे हैं कि फैक्ट्री से जब इंडेन के पास में आया खाली सिलेंडर तो वहां तो ई वे बिल बनेगा, लेकिन इंडेन जब आगे गैस भर के दे रही है या खाली लौट के आ रहा है तो वहां पर ई वे बिल बनाने की आवश्यकता नहीं होती है। ऐसी वाली बात यहां पर बोल दी जाती है। ठीक सर जी। उसके बाद मेरे बच्चा आगे आ जाते हैं और आगे आके क्या होता है, हाँ जी, ई वे बिल कौन बनाएगा और कब ई वे बिल बनाया जाता है। ई वे बिल तीनों में से कोई सी भी पार्टी बना सकती है, सप्लायर बना सकता है, रेसिपिएंट बना सकता है, ट्रांसपोर्टर बना सकता है। कब बनाएगा? Before movement of goods. Goods का क्योंकि मूवमेंट से टिका हुआ है, सारा कनेक्शन मूवमेंट से है, रास्ते में चेक किया जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है जब गुड्स का मूवमेंट हो रहा है या उससे पहले आपका ई वे बिल बन जाना चाहिए। लेकिन रेलवे के केस में क्या करके चलोगे, जैसे मान लीजिए आपका गुड्स रेल के जरिए ढोया जा रहा है या एयरक्राफ्ट या शिप के जरिए ढोया जा रहा है, तो उस केस में ई वे बिल कौन बनाएगा? तो मालिक वहां पर मैं आपको बता देना चाहता हूं, जैसे मान लीजिए मेरा गुड्स दिल्ली से आगरा जा रहा है रेल में, तो वहां पर ट्रांसपोर्टर की कोई जिम्मेदारी नहीं है ई वे बिल बनाने की। ई वे बिल सप्लायर या रेसिपिएंट ही बनाएगा, क्योंकि अगर ट्रांसपोर्टर की जिम्मेदारी दी जाए तो भाई साहब कितने सारे लोगों का माल उसमें ट्रेन में जा रहा है, ट्रांसपोर्टर रेलवे वाले तो पागल हो जाएंगे ई वे बिल बनाते बनाते। तो ट्रांसपोर्टर को कोई यहां पर राइट नहीं दिया गया है, ईदर द सप्लायर और द रेसिपिएंट, इनमें से ही कोई एक यहां पर आपका ई वे बिल बनाकर चलेगा। और एक और बात बता दूं, जनरली ट्रक के केस में जब रोड की बात करते हैं तो मूवमेंट से पहले ही आपको ई वे बिल चाहिए होता है, राइट। लेकिन इस मामले के अंदर रेल की बात करें, एयर की बात करें या शिप की बात करें, इसमें मूवमेंट के बाद भी ई वे बिल बनाया जा सकता है। लेकिन जब डेस्टिनेशन रेलवे स्टेशन पर वो बंदा डिलीवरी लेने के लिए आएगा तो उसे ई वे बिल की कॉपी दिखानी पड़ेगी। तो इसलिए मूवमेंट के बाद बनाया जा सकता है, लेकिन डिलीवरी लेने से पहले, डिलीवरी लेने से पहले डेस्टिनेशन रेलवे स्टेशन पर। क्यों? क्योंकि जब तक डिलीवरी नहीं मिलेगी, जब तक सामने वाला रेसिपिएंट ई वे बिल की कॉपी नहीं दिखा देगा, वैसे करके तो आफ्टर मूवमेंट ऑफ गुड्स बन जाएगा, but before delivery at destination station, right? Yes sir. Sir एक वीडियो में सारा रिवीजन कवर्ड है या और लेक्चर हैं सर चैनल पे, प्लीज बता दीजिए। ये आपका आखिरी है, और भी है, मतलब ऐसा नहीं चैप्टर वाइज मैंने बनाए हैं, किसी रिवीजन वीडियो में एक चैप्टर है, किसी में दो चैप्टर है, ऐसे करके मैंने आपको रिवीजन वीडियोस दिए हैं। ठीक है जी गौरव? हाँ सर जी एकदम ठीक है। बाबू यहां तक बात समझ में आई? ओके बोलो पहले कि ये कब बनाया जाता है, कौन बनाएगा। तो रोड वाले में तो तीनों में से कोई सी भी पार्टी यहां पर बना सकती है, दिक्कत वाली कोई बात नहीं है, और बिफोर मूवमेंट बनाना पड़ेगा। लेकिन इस प्रकार के जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट्स हैं, ये रेल, एयर और शिप के, इसमें सिर्फ दो ही पार्टी रह गई है बनाने के लिए, ईदर सप्लायर और रेसिपिएंट, और बनाओगे मूवमेंट के बाद, लेकिन डेस्टिनेशन पर पहुंचने से पहले, क्योंकि डिलीवरी उसी के आधार पर आपको यहां दी जाती है, ऐसे करके बात बोल दी जाती है। उसके बाद ये तो बन गया, ई वे बिल का बर्थ तो यहां पर हो जाता है। अब बात करते हैं डेथ की, ई वे बिल कैसे खत्म किया जाता है। अब जैसे यहां पर मैंने, जब भी मैं क्लास में पढ़ाता हूं अपना रेगुलर बैच के अंदर, तो ई वे बिल पूरा बना के दिखाता हूं प्रैक्टिकली आंखों के सामने, जितनी भी थ्योरी है एक एक चीज को पोर्टल से लिंक करके, तब आती है वास्तव में बात समझ में। अगर आपके पास वाकई में समय हो ना मालिक, तो मेरा सर्च कर लेना यूट्यूब चैनल पर, ई वे बिल का एक घंटे का है पूरा प्रैक्टिकल, प्लीज यार करके देखना। अगर जीवन में कभी ई वे बिल भूल जाओ तो आप मुझे बताइएगा, क्योंकि सिर्फ थ्योरी जब पढ़ते हैं तो चीजें भूल जाते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली एक बार करके देख लेते हैं तो फिर कभी जीवन में नहीं भूलते उसे। तो यहां पर बनने के बाद मैंने बना दिया, बनाने के बाद मुझे कैंसिल तो करना पड़ेगा ना, वरना अधिकारी बोलेगा भाई साहब ई वे बिल बनाया था, माल का मूवमेंट कहां है, इनवॉइस तो आपने इशू किया ही नहीं कोई, कहां है मामला, तो मुझे वो कैंसिल करना पड़ता है। तो जिसने बनाया है, तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया, तो जिसने ई वे बिल बनाया है वो खुद उसे 24 आवर के अंदर कैंसिल कर सकता है, और जो अनदर पार्टीज हैं वो बहत्तर घंटे के अंदर अंदर उसे रिजेक्ट मार सकती है। जैसे कि मान लीजिए मेरी गाड़ी वाले से बात हुई, ई वे बिल मैंने बना दिया, अब गाड़ी वाला कहता है कि भैया मैं नहीं जा सकता, मैं कहा नहीं जाना पड़ेगा, नहीं जाऊंगा, तो ई वे बिल चूंकि गाड़ी वाले का नाम आ गया कि इस गाड़ी से माल गया, तो गाड़ी वाला भी इसे यहां पर आकर रिजेक्ट मार सकता है। ई वे बिल का नंबर उसके पास में आ जाता है बारह डिजिट का, उसके आधार पर वो उसे रिजेक्ट मार सकता है या रेसिपिएंट रिजेक्ट मार सकता है। या अगर रेसिपिएंट ने बनाया है ई वे बिल तो वहां पर आकर सप्लायर या ट्रांसपोर्टर कोई सा भी इसको रिजेक्ट मार सकता है। तो जिसने बनाया है वो 24 घंटे में कैंसिल कर सकता है और अदर दो जो पार्टी रह जाती है वो उसे बहत्तर घंटे के अंदर किसी भी समय उसे रिजेक्ट मार सकती है। सर फिर तो बहुत अच्छा है, बना दो, गुड्स का मूवमेंट करा दो, जब मूवमेंट हो जाए तो रिजेक्ट मार दो, कैंसिल कर दो, क्या दिक्कत वाली बात है? जी नहीं, अगर आपका मूवमेंट एक बार हो गया और वो आपका वेरीफाई रास्ते में हो जाता है तो वेरीफिकेशन होने के बाद में फिर आपका वो किसी भी कीमत पर कैंसिल नहीं हो सकता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और जब अधिकारी उसे चेक करता है तो उसकी जो वेरिफिकेशन रिपोर्ट होती है उसे पोर्टल पर अपडेट करता है कि हाँ मैंने ये गुड्स वेरीफाई कर लिया, सब कुछ ओके है। तो एक बार अगर रास्ते में चेक हो गए तो फिर वो कैंसिल या रिजेक्ट आपका नहीं करवाया जा सकता है। राइट सर, आगे बात करते हैं इसमें इसकी लाइफ को लेकर। इस कायनात में कोई भी चीज अगर जन्मी है तो उसकी मृत्यु निश्चित है। तो ऐसे ही जो ई वे बिल एक कागज का टुकड़ा ही तो है यार, अगर जन्मा है, जन्म लिया है तो अपनी एक लाइफ भी कैरी करता है। अब इसकी लाइफ क्या होती है वो देखना है। दूसरा, अगर मान लीजिए आपने ई वे बिल कैरी तो कर रखा है लेकिन वो डेड है, एक्सपायर कर चुका है, तो पता है आपका जो गुड्स है ट्रक में उसको सीज कर दिया जाएगा और आगे सीज करके उसको कॉन्फिस्केट कर दिया जाएगा, अर्थात उसकी जो ओनरशिप है वो सरकार के नाम में ट्रांसफर करके भरे बाजार नीलाम कर दिया जाएगा। इसलिए इस बात का ध्यान रहे कि जो ई वे बिल आप कैरी कर रहे हो गुड्स के साथ में वो जिंदा होना चाहिए, ना कि मृत। तो आखिरकार ई वे बिल की लाइफ क्या है, ये सवाल यहां पर आकर उठ जाता है। तो बता रहे हैं बाबा, सुनिए जरा। कहते कि देखो भाई, <clears throat> अगर आपका कार्गो एक नॉर्मल कार्गो है तो हम लेके चल रहे हैं, स्टैंडर्ड मान के चल रहे हैं कि ट्रक एक दिन में 200 किलोमीटर चला जाएगा, तो 200 किलोमीटर और पार्ट देर ऑफ के लिए एवरी 200 किलोमीटर के लिए एक दिन और पार्ट ऑफ द 200 किलोमीटर के लिए भी एक दिन। यानी अगर मान लीजिए 210 किलोमीटर आपको जाना है तो 200 के लिए पूरा का पूरा एक दिन और अगला जो 10 किलोमीटर है वो भी पार्ट ऑफ द 200 ही है, तो एक दिन उसका मिल जाएगा, तो दो दिन का समय यहां पर मिल जाता है। पहले यह समय सीमा 100 किलोमीटर पर डे हुआ करती थी। पर चूंकि आप जानते हैं हमारे हाईवे मैन गडकरी जी, अब जहां देखो हाईवे ही हाईवे हैं, गलियां तो खत्म ही हो गई हैं, यहाँ छोटी छोटी गलियां हुआ करती थी वहां भी हाईवे बना डाले साहब। तो वैसे करके यहां पर है। तो भाई अब जब इतना सब कुछ हो रहा है तो निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं इनमें <clears throat> स्पीड में तो बढ़ोतरी करनी चाहिए ना, तो कर दिया। अब यहां सर अगर ओवर डायमेंशनल कार्गो हो तो, अब देखिए ओवर डायमेंशनल कार्गो है तो भाई मेरे वहां पर 20 किलोमीटर पर डे और पार्ट देर ऑफ दे रखा था, और वो वैसे ही है, क्योंकि अगर कार्गो इस टाइप का है तो मुझे नहीं लगता कि स्पीड हाईवे अच्छा होने से भी कुछ बढ़ पाएगी, क्योंकि स्पीड बढ़ाने से यहां पर मामला काफी रिस्की हो जाता है। तो over dimensional, I am not talking about overload, overload नहीं कह रहा, ओवर डायमेंशनल की व्हीकल की डायमेंशन से बाहर निकल रही होती हैं कार्गो की डायमेंशंस। तो यह है 20 किलोमीटर के हिसाब से। दूसरा, अगर मल्टी मॉडल है तो मल्टी मॉडल का मतलब क्या हो गया कि आपका गुड्स बॉम्बे से जाना है कलकत्ता, भारत के नक्शे पर आ गए, आ गए, बॉम्बे से कलकत्ता जाना है। अब दो रास्ते, या तो अंदर अंदर बाई लैंड रूट ले जाओ या फिर बाई सी ले जाओ, थोड़ा घुमा के ले जाओ, बाई सी ले जाओ। तो अधिकतर बाई सी ही होता है नॉर्मली। लेकिन बाई सी के लिए आपको पहले तो अपने प्रीमिसेस से पोर्ट तक के लिए एक ट्रक हायर करना पड़ेगा, फिर वहां से ट्रांसफर होगा वेसल में, वेसल पहुंचेगा कलकत्ता पोर्ट पर, वहां से फिर वापस ट्रक में आएगा माल, फिर जो बायर है उसके डेस्टिनेशन तक पहुंचेगा। तो बाई रोड और बाई वेसल सब शामिल हो जाता है। तो ऐसे में चूंकि हम जानते हैं कि वेसल की जो स्पीड होती है वो बहुत ज्यादा नहीं होती है, आप ऐसे मानो जैसे जितने ट्रैक्टर दौड़ता है ना जिस स्पीड से, वैसे ही आप मान के चलिए अपने इस <clears throat> वेसल को ट्रैक्टर के बराबर। तो अब क्या स्पीड लेके चलोगे, 200 किलोमीटर पर डे एस तो वहां पर यही वाली स्पीड जो है 20 किलोमीटर पर डे वाली, वो यहां पे रखवाई जाती है ऐसे करके। ठीक है साहब? हाँ सर जी बिल्कुल ठीक है। तो मल्टी मॉडल है including vessel in one leg, तो कार्गो चाहे जो मर्जी हो, फिर आपको 20 वाली लिमिट यहां पर दी जाती है। कैसे कैलकुलेट करते हैं आइए देखते हैं, how to calculate. Normal cargo है आपका, ठीक है, 421 किलोमीटर की दूरी है, तो दो दो सौ के पीस बनाइए, कितने बने, दो पूरे बन जाएंगे, बाकी बचा 21 किलोमीटर, वो पार्ट ऑफ द 200 किलोमीटर है। तो यहां पर बन गए आपके 3 दिन, ठीक, यस। तो 3 दिन का मतलब भाई साहब स्टार्टिंग डेट अगर मूवमेंट 1/1/2022 से यहां से हो रहा है तो 3 दिन जोड़ दीजिए सर, 4/1/2022, 4/1/2022 ये अपना बन जाएगा यहां पर आकर। ओके, 4/1/2022, ठीक साहब। हम्म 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 ये आ गया, यहां तक वैलिड रहेगा। इसके बाद भी लेके घूमोगे तो ऐसे मानो जैसे किसी लाश के साथ घूम रहे हो और जो गुड्स है वो सीज हो जाएगा, इसलिए इसका जिंदा होना बेहद आवश्यक है। ओवर डायमेंशनल कार को 20 का भाग लगा दो, कितनी बार जाएगा? 11 बार पूरा चला जाएगा और 1 किलोमीटर बचेगा। 20 का भाग लाएंगे नहीं सर, 21 बार, 21 बार पूरा चला जाएगा और एक बचेगा सर, तो एक, एक किलोमीटर जो बचा तो उसके लिए एक दिन, तो कुल मिलाकर 21 प्लस एक दिन, 21 दिन ये रहा, एक दिन ये रहा, 22 दिन हो गए। और अगर इसका शुरुआत थी एक एक से तो 22 दिन जोड़ दीजिए, तो 23/1/2022 तक, जब तक घड़ी में इतना समय दिख रहा होगा, ये ई वे बिल आपका वैलिड रहेगा। मल्टी मॉडल है, इंक्लूडिंग वेसल है, तो और 421 किलोमीटर की दूरी है, तो वही 20 किलोमीटर पर डे वाली लिमिट मिलेगी और वही इसकी जो लाइफ है वो 21 जनवरी 2022 तक आ जाएगी। राइट है जी? हाँ सर जी राइट है। पहले ये हाथ से लिखवाया जाता था, अभी आपकी बुक के अंदर ही शामिल है, अलग से कुछ करने की जरूरत नहीं है। ये भी आगे बात करते हैं, यहां पर आकर <clears throat> मल्टी व्हीकल की बात करी जाती है। जब एक जर्नी होती है ना भाई मेरे, जैसे यहां से यहां तक की एक जर्नी हो रही है और मान लीजिए जर्नी है आपकी 800 किलोमीटर की, ठीक है, तो इस जर्नी में कभी-कभी क्या होता है कि मल्टीपल व्हीकल का इस्तेमाल हो जाता है, ब्रेकडाउन होने की वजह से, एक्सीडेंट होने की वजह से, परमिट की वजह से या किसी और कारणों से। माइट बी पॉसिबल कि मल्टी व्हीकल यहां पर इस्तेमाल हो जाए, मल्टी ट्रक यहां पर इस्तेमाल हो जाए। ई वे बिल तो निश्चित तौर पे बनेगा <clears throat> और यहीं शुरू में ही बन जाएगा, नो डाउट। तो जब मल्टीपल व्हीकल आपके इस्तेमाल किए जाते हैं तो क्या करना होता है कि उसका जो पार्ट बी होगा ना ई वे बिल का, तो पार्ट बी को आप अपडेट करते चले जाएंगे। ड्रॉप डाउन लिस्ट टाइप वो होती है, इसमें इवन <clears throat> जो पार्ट बी है वो, अ, एक्सेल शीट्स के द्वारा सपोर्टेड होता है, तो उसमें प्लस का निशान बना हुआ होता है, जैसे प्लस का निशान आप प्रेस करते हैं तो आपके सामने एक रो खुल जाती है, उसमें आप नए ट्रांसपोर्टर की डिटेल डाल सकते हैं <clears throat> और सारी चीजें वो अपनी अपडेट होती चली जाती है। लेकिन यहां पर एक रिलैक्सेशन दिया गया है। <clears throat> जनरल प्रोविजन में यही कह रहा हूं कि आपके अगर 10 ट्रक इस्तेमाल हुए जर्नी में तो दसों ट्रकों की डिटेल एक ही ई वे बिल पर आ जाएगी, लेकिन उन दसों में से उस वाले ट्रक की डिटेल पार्ट बी में देनी जरूरी नहीं है। कौन से वाले की? उस वाले की देनी जरूरी नहीं है जो कि इंट्रास्टेट मैनर में छोटी दूरी के लिए इस जर्नी का हिस्सा बना है। इंट्रास्टेट ट्रांजैक्शन में विद लोकल में ही, लोकल में ही छोटी दूरी की जर्नी का हिस्सा बना, तो उस वाले की डिटेल देनी जरूरी नहीं है, उस छोटों की डिटेल देनी जरूरी नहीं है, ऐसे कह रहे हैं। तो ई वे बिल तो एक ही बनेगा, हाउएवर नो, और लेकिन आपको सारे व्हीकल्स की डिटेल अपडेट करनी होगी in part B. No need to update the detail of such vehicles, उस वाले व्हीकल की जो कि यूज किया गया है इस मल्टी साइकिल के अंदर, इंट्रास्टेट मूवमेंट है और वो भी सिर्फ 50 किलोमीटर तक का है। तो लोकल में <clears throat> लोकल में स्मॉल डिस्टेंस आप रख के चल रहे हैं तो उस वाले की पार्ट में ये नहीं कह रहा कि ई वे बिल ना बनेगा, ई वे बिल तो बनेगा, लेकिन उस वाले ट्रक की डिटेल अपडेट करनी जरूरी नहीं है। एग्जाम्पल दिए हैं मैंने यहां पर आकर, ट्रक वन टू थ्री फोर ये ऐसे आ रहे हैं, तो ई वे बिल यहीं पर बन जाएगा और सभी ट्रक पहले इसकी डिटेल आ गई होगी शुरू में, फिर इसकी इसकी इसकी, जो भी ट्रक इस्तेमाल हुए हैं सबकी डिटेल पार्ट बी के अंदर आ जाती है। इलस्ट्रेशन नंबर दो है, ये इंटरस्टेट है और 40 किलोमीटर तक के लिए ट्रक वन में गया, ई वे बिल बन जाएगा और इस ट्रक की डिटेल भी उसमें आ जाएगी। क्या रिलैक्सेशन मिलेगा? नहीं मिलेगा क्योंकि ये इंटर है, ठीक है, क्रॉस बॉर्डर है। फिर यूपी गाजियाबाद से आगे अगली लेग आ रही है यूपी हापुड़ तक के लिए, ट्रक टू का इस्तेमाल किया गया, 40 किलोमीटर का और इंट्रा है, तो इस वाले ट्रक की डिटेल पार्ट बी में अपडेट करना जरूरी नहीं है। कर दो तो अच्छी बात है, आपकी मर्जी, लेकिन मैंडेट नहीं है, यहां पर ऐसा बताया जा रहा है। एग्जाम्पल नंबर थ्री है, दिल्ली से दिल्ली में माल जा रहा है, 40 किलोमीटर है, मल्टी लेग है, ध्यान दीजिएगा, अल्टीमेट यहां जाना था, तो ट्रक वन इस्तेमाल किया गया, ई वे बिल बन जाएगा, पार्ट ए बन जाएगा, लेकिन इस वाले पहले ट्रक की जो छोटी दूरी के लिए इंट्रा के लिए शामिल हुआ, इसकी डिटेल देनी जरूरी नहीं होती है। पार्ट बी यहां पर अपडेट कर दिया जाएगा दूसरे वाले ट्रक को लेकर। ओन मास्टर के लिए बात कर रहे हैं, जैसे आप अपने नेट बैंकिंग से पेमेंट करते समय बेनिफिशियरीज ऐड नहीं हो जाते हैं, तो ऐसे यहां पर ये अपना फंक्शन दे रखा है। अब जो आपकी गाड़ी रोकी जाती है रास्ते में, गाड़ी चली है छलांगा मार दी, छलांगे रोक दी जाती हैं इसकी। अधिकारी चेक करेगा इसके कागजात, ई वे बिल है नहीं है, इनवॉइस से मैच करता है नहीं करता है, जो भी है, क्यूआर कोड वगैरह, इनवॉइसिंग है तो इनवॉइसिंग में भी क्यूआर कोड चलता है, वो सारी चीजें यहाँ पे चेक की जाती हैं। आजकल तो नया चलन आ गया है अपना, लाइक एडवांस मेथड है इसमें एडजस्टमेंट्स के, आपके रेडियो फ्रीक्वेंसी डिवाइसेस हैं, क्योंकि हर जगह हाईवे मैन ने टोल लगा दिए। आप जा रहे हो कहीं थोड़ी सी भी दूर जाकर जा रहे हो तो ऐसा हो नहीं सकता कि आपको सामने टोल ना आए, टोल ही टोल पड़ते हैं भाई साहब। तो इसलिए वहां पर टोल पर रेडियो फ्रीक्वेंसी डिवाइसेस आपकी लगी हुई होती हैं, तो अकॉर्डिंगली वहां पर बातें कर दी जाती हैं। तो ऑनलाइन समरी 24 घंटे के अंदर अपडेट करनी होगी जो आपने वेरिफिकेशन किया है, और डिटेल्ड रिपोर्ट 3+3 डेज के अंदर पोर्टल पर अपडेट करना होता है, वैसी वाली बात यहां पर बोल दी जाती है। 30 मिनट से ज्यादा आपको रोका जा रहा है तो हरासमेंट की शिकायत पोर्टल पर जाकर ट्रांसपोर्टर जी आप कर सकते हो। और एक बार अगर आपकी गाड़ी फिजिकली चेक हो गई है तो ये नहीं कि भाई साहब हर जगह चेक किया जाएगा उसको। अब एक बड़ी विडंबना है देखना, महाराष्ट्र से गुड्स आ रहा है कहां, दिल्ली के लिए, ठीक है, दिल्ली में इसका एंड यूजर बैठा हुआ है। जीएसटी किसको मिलेगा? सेंट्रल गवर्नमेंट को मिलेगा, और यहां पर मिलेगा भाई साहब दिल्ली सरकार को मिलेगा, अल्टीमेट यूजर यहां पे। अब महाराष्ट्र से यहां तक आने में बीच में साहब आपका सपोज करो ये मध्य प्रदेश भी आ जाता है। अब यहां ग्वालियर में <laughs> गाड़ी रोक ली जाती है आपकी, और जो मध्य प्रदेश के एसजीएसटी ऑफिसर हैं वो गाड़ी की स्थिति कर रहे हैं वहां पर आकर। इनको वास्तव में ना लेना एक ना देना दो।
अगर यहां पर कुछ गलत पकड़ भी लिया है तो इन स्टेट के अधिकारियों को कुछ मिलने वाला है क्या इसमें? भाई जो मिलेगा तो सेंट्रल गवर्नमेंट को मिलेगा, दिल्ली सरकार को मिलेगा, इनको तो कुछ ना मिलने का है। लेकिन फिर भी ये छेड़ते हैं, क्यों? कि कुछ तो मिले, अरे ऑफिशियल नॉन ऑफिशियल कुछ तो मिले भाई, इसलिए इनको पकड़ लिया जाता है। और दूसरे स्टेट की गाड़ी का नंबर देखते हैं, आप जानते हो भाई साहब ऐसे टूट पड़ते हैं, ओहो आजा मर गया, आ गया बेटा, कबूतर आ गया, आजा आजा मेरा बच्चा, ऐसे पकड़ लेते हैं, आजा मेरे राजा, है ना। तो <clears throat> ये कह रहे हैं जी फिजिकल वेरिफिकेशन एक बार हो गई तो दोबारा परेशान नहीं करेंगे जब तक कि कोई सीरियस इरेगुलरिटी ना हो। तो ये नहीं कि दूसरे स्टेट का नंबर दिखाई दिया तो बस पकड़ लिया। आगे कहते हैं कि हम आप पे बंदिश लगा सकते हैं कि आपको ई वे बिल नहीं भरने दिया जाएगा, आपका ई वे बिल नहीं बनेगा। अगर मेरा ई वे बिल नहीं बनेगा तो मेरा गुड्स का ट्रांसपोर्टेशन नहीं होगा, ट्रांसपोर्टेशन नहीं होगा तो धंधा नहीं चलेगा, और बिना ई वे बिल के ट्रांसपोर्टेशन कराए तो गुड्स सीज हो जाएगा और हम सलाखों के पीछे बंद हो जाएंगे, धंधा बंद हो जाएगा। हमारी आरसी भी कैंसिल यहां पर हो सकती है, धंधा चौपट हो सकता है अगर ई वे बिल में दिक्कत आई तो। देखिए सरकार कितनी चालू पड़ रही है, एक तरफ कहती है कि बनाना मैंडेटरी है, ई वे बिल बनाओ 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 बनाओ, नहीं बनाए तो ऐसे, और कह रहे हैं कि बनाने नहीं देंगे। <laughs> कहां से कहां तार जोड़ दिया। अगर तुमने ये नहीं किया तो हम ई वे बिल नहीं बनाने देंगे। कब कब? अगर आप हिसाब नहीं देते हो, अगर आप हिसाब के कच्चे हो, हिसाब के, सारा खेल तो हिसाब से ही है, कच्चे हो, यानी कोई किसी प्रकार की स्टेटमेंट या फिर आप रिटर्न, स्टेटमेंट या रिटर्न आप लगातार दो पीरियड की आपने नहीं दी हुई हैं, थ्री बी है या जीएसटीआर वन है, तो आपने लगातार टू टैक्स पीरियड के लिए उसे नहीं दिया है। अगर आप रेगुलर स्कीम में हैं, availing regular scheme has not furnished the statement in form GST CMP zero eight, ये रेगुलर नहीं आएगी, इसे ठीक करना जरा, ये आएगा यहां पर कंपोजिशन, रेगुलर को काटेंगे कंपोजिशन, ऊपर आ गया रेगुलर वाला कि थ्री बी या जीएसटीआर वन नहीं दिया, इसे कंपोजिशन करना प्लीज। कंपोजिशन स्कीम में फॉल करते हैं तो सीएमपी जीरो एट लगातार टू टैक्स पीरियड के लिए नहीं भरा। अच्छा, क्या ये दोनों पॉइंट मेरी एक छोटी सी बात ने कैप्चर नहीं कर लिए क्या, कि यहां से ये पहले दो पॉइंट कि हिसाब के कच्चे हो, कोई स्टेटमेंट या रिटर्न एज द केस में भी whichever as applicable on you, two और मोर टैक्स पीरियड के लिए आप नहीं दे रहे हो तो ई वे बिल पर रिस्ट्रिक्शन लग जाएगी। और क्या बोलते हैं, अब स्कीम आप जो मर्जी रख के चले हो, आपका रजिस्ट्रेशन सस्पेंड कर दिया गया है। पढ़ा था रजिस्ट्रेशन के चैप्टर में बड़े अच्छे से कि रजिस्ट्रेशन कब सस्पेंड होता है हमारे अप्लाई करने पर, जैसे उसमें था ना कि पत्नी किन ग्राउंड पर तलाक ले सकती है, दुकान नहीं जाता है, वॉलंटियर रजिस्ट्रेशन कराया था लेकिन कुछ नहीं, और क्रेडिट गलत तरीके से लेता है, तो वैसे करके उसके दस बारह ग्राउंड थे जहां पर सबसे पहले आपकी आरसी सस्पेंड होती है, और आरसी सस्पेंड होते ही आपका धंधा चौपट होना शुरू हो जाता है।
वैसे तो कह रहे थे कि बिजनेस कर सकते हो पर जीएसटी वसूल नहीं कर सकते, पर आप कह रहे हैं कि ई वे बिल भी ना बना देंगे हम आपको। ई वे बिल नहीं बनेगा तो मूवमेंट नहीं होगा, और मूवमेंट करा दिया तो पकड़ेगा और लंबे नप जाओगे, सीधी सी बात यह है। तो सरकार पता क्या कह रही है कि जो कहा है ना चुपचाप चपड़चू मत करो, बाकी सारे धंधे बाद में होंगे, पहले हमारा कंप्लायंस पूरा होगा, ठीक है, बाकी सारे काम बाद में होंगे, चुपचाप टैक्स भरते रहो अपना और सारे कंप्लायंस पूरे करते रहिएगा। तो आरसी सस्पेंड कर दी गई तो भी आपको ये नहीं बनाने दिया जाएगा। अब लेटेस्ट में इसमें एक चेंज आया है, <clears throat> जरा समझना छोटी सी बात कि मान लीजिए यहां पर ये व्यक्ति है, इसका नाम है बी करके, ठीक है, और जो बी है ये बड़ा चंट चालाक व्यक्ति है और ये इसने टू और मोर टैक्स पीरियड की अपनी रिटर्न जो थी वो सबमिट नहीं करी है, ठीक, यस सर। तो अब इसकी जो आउटवर्ड सप्लाई होनी है, क्या हम उसका ई वे बिल यहां पर बना पाएंगे या नहीं? सर नहीं। अब आउटवर्ड जो सप्लाई होगी उसके लिए ई वे बिल नहीं बनेगा, मतलब इसका धंधा चौपट होना शुरू हो जाएगा। यस सर। क्या इनवर्ड सप्लाई का भी नहीं बनेगा? अब सुनो जरा मेरी बात, यहां पर कोई व्यक्ति मिस्टर ए करके था जिससे ये माल लेता था, इसका माल ए का माल यहां भी आता था, ए के अपने और भी लोग थे, कोई एक्स था कोई वाई था, अलग अलग कस्टमर थे। मान लो ये इनका 20% टोटल सेल का इनको जाता था, 30% इनको आता था और 50% इनकी जो सेल थी वो यहां से आती थी। मतलब ए का जो मुख्य कारोबार था वो बी से ही चलता था। अब बी ने क्या किया कि बी ने कर दी चीटिंग, और चीटिंग के चलते हुए इसके ई वे बिल को ब्लॉक कर दिया गया। और जब यहां से ब्लॉक हो गया तो पुराने समय में बोलते थे कि जो इसका ये वाला ई वे बिल है ना परचेज का, ये भी नहीं बनेगा। अब जैसे ये नहीं बनेगा तो इससे प्रॉब्लम इस बी को तो हुई हुई, साथ में इसको भी हो गई प्रॉब्लम। ए ने कहा भाई साहब देखो गलती कर रहा है वो, लेकिन आप मेरे टर्नओवर पे असर क्यों डाल रहे हो यार, मैं मेरा तो टर्नओवर होने दो ना। देखो ई वे बिल तो ऐसी चीजें कोई बना सकता है, सप्लायर बनाए, वेंडर बनाए, ट्रांसपोर्टर बनाए, कोई बना सकता है। तो पहले ही था कि ना इसका आउटवर्ड का ना इनवर्ड का, लेकिन इससे प्रॉब्लम इसे भी हो रही थी, ये भी इस आग में झुलस रहा था कि मेरा तो कारोबार रुक जाएगा साहब। तो लेटेस्ट अमेंडमेंट के मुताबिक बोला गया है कि ये वाला ई वे बिल बनाया जा सकता है ताकि मिस्टर ए का कारोबार इफेक्टिव अफेक्टेड ना हो, आउटवर्ड वाले को हम ब्लॉक करके चलेंगे। अगर आप कुछ इस तरह के अपराध करते हो तो लिखा है तो in respect of outward supply of goods आप अपना नहीं बना पाओगे ई वे बिल अगर आप टू और मोर टैक्स पीरियड का हिसाब नहीं देते हो या फिर आपकी आरसी सस्पेंड कर दी जाती है तो। आगे बोलते हैं <coughs> transportation of goods by railway वगैरह है तो क्या करोगे, तो उसमें जो ट्रांसपोर्टर है वो तो नहीं बनाता, सप्लायर या रेसिपेंट कोई एक इनमें से ई वे बिल बनाता है और वो मूवमेंट के बाद भी बन सकता है, लेकिन डिलीवरी तभी दी जाएगी जब डिलीवरी तभी दी जाएगी गुड्स की जब आप अपना ई बिल प्रोड्यूस कर दोगे। आगे बोलते हैं कि भाई यहाँ पर SEZ के लिए अगर सेम स्टेट में जा रहा हो तो ये एक नेशनल डॉक्यूमेंट है, स्टेट का कोई चक्कर नहीं है। आप एक स्टेट में घूम के आओ या दस स्टेट में घूमो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। डीटीए टू SEZ के लिए नॉर्मली ई बिल जनरेट होगा अगर अलग से कोई एग्जम्पशन इसकी नहीं दे रखी है तो। तो यहां पर आकर आपके जीएसटी की बातें हो जाती हैं समाप्त। मालिक प्रेम से बोलेंगे राधे राधे और खूब अच्छे से पढ़ाई करें, मेहनत करें और जो महाउत्सव आ रहा है उस महाउत्सव को बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करें और एंजॉय करें इस टाइम को जो आपका एग्जाम टाइम है, क्योंकि इसके लिए तो बड़े लंबे समय से तपस्या चल रही थी। डरे नहीं, घबराए नहीं, डट के मुकाबला करें। Thank you so much, bye, tata and love you. Radha Rani कृपा आपके ऊपर सदा सदा यूं ही बनी रहे, इन्हीं कामनाओं के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं।